Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 9th of May 2023. तो गाइस आज है तारीख 9 मई 2023 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है, तुंगनाथ टेम्पल को काफ़ी चर्चा में है, इसको अच्छे से मैप में देखना है। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following are not necessarily the consequences of the proclamation of the president's rule in a state. देखो, प्रेसिडेंट रूल जब लगेगा तो प्रेसिडेंट रूल के समय में क्या नहीं होगा, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या नहीं होंगे, ये आपने बताना है। एक तो होता है कि यहाँ प्रेसिडेंट रूल लगने की वजह से क्या होगा, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है क्या नहीं होगा। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट दिया गया है dissolution of the state legislative assembly, यानी कि जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वो डिसॉल्व हो जाएगी। सेकंड स्टेटमेंट, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगे स्टेट के अंदर वो सारे हट जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। उसके बाद में थर्ड स्टेटमेंट, जो लोकल बॉडीज़ हैं वो यहाँ पर डिसॉल्व हो जाएंगी। तो बताओ यहाँ पर तीनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, option A one and two only, option B one and three only, option C two and three only, या फिर ऑप्शन डी तीनों के तीनों सही हैं। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करते हैं। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों, इंडिया में वापस से एक बहुत बड़ा जो खजाना है वो मिल चुका है। इसको लेकर कल बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश हो चुके हैं। अभी थोड़े दिनों पहले या फिर कह सकते हो लगभग एक दो महीने पहले हमने ये देखा था कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में 5.9 मिलियन टन्स के आसपास जो रिज़र्व है, लिथियम रिज़र्व है, वो पाया गया है, यानी लिथियम के भंडार वहाँ पर खोजे गए हैं। अब देखो, लिथियम की और बहुत सारी डिस्कवरी हो चुकी है राजस्थान के अंदर, खासकर राजस्थान के नागौर में और भी बहुत सारा लिथियम रिजर्व पाया गया है। बताया ये जा रहा है कि जो हमें जम्मू एंड कश्मीर में लिथियम रिजर्व मिला था ना 5.9 मिलियन टन्स का, ये वाला लिथियम रिजर्व जो राजस्थान में मिला है ये उससे भी ज़्यादा है।
इवन कितनी क्वांटिटी है, कितने टन्स में है, ये सब कुछ नहीं बताया गया, बस खाली इन्फॉर्मेशन इतनी ही निकल कर आई है कि हाँ जो हमें जम्मू कश्मीर में लिथियम रिजर्व मिला था उससे ये वाला ज़्यादा है, और इतना ज़्यादा है कि लगभग कह सकते हो जो हमारे देश की लिथियम की डिमांड है 80% डिमांड इसी लिथियम रिजर्व से पूरी हो सकती है। 80% डिमांड यहाँ पर ये लिथियम का भंडार पूरा कर सकता है। इस प्रकार से ढेर सारे आर्टिकल्स आपको ये देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि ये भारत के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जा रहा है। इससे हो सकता है कि चाइना के ऊपर जो डिपेंडेंसी है वो हम लोग ख़त्म कर दें, लेकिन एकदम से डिपेंडेंसी ख़त्म नहीं होने वाली है, क्योंकि लिथियम मिलना देखो अपने आप में बड़ा अचीवमेंट है, लेकिन इससे भी बड़ा अचीवमेंट तब होगा जब इस लिथियम को हम अच्छे से एक्सट्रैक्ट कर सकेंगे, निकाल सकेंगे और रिफाइन कर सकेंगे। नहीं तो फिर अगर निकाल कर हम रिफाइन नहीं कर पाए तो कोई फ़ायदा यहाँ पर इसका होगा नहीं, इतनी सारी क्वांटिटी में लिथियम मिलने के बाद भी। खैर यहाँ पे बोला गया कि जम्मू कश्मीर में जितना मिला है उससे ज़्यादा है, तो लमसम आप कह सकते हो कि सिक्स मिलियन टन के आसपास लेकर चल सकते हैं या फिर सेवन मिलियन टन के आसपास लेकर चल सकते हैं, इतना क्वांटिटी में यहाँ पर अवेलेबल होगा, क्योंकि कोई डेटा यहाँ पर नहीं है तो हम लोग ऐसा ही एक एस्टिमेशन जो है अभी लगा रहे हैं। वैसे आप देखोगे लिथियम को ना वाइट गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। रिसेंटली लाइव मिंट के अंदर में एक रिसर्च पेपर पब्लिश हुआ था पूरी तरह से लिथियम को लेकर, तो वहाँ पर डिटेल से समझाया गया कि देखो दुनिया भर में अगर हम लोग कंट्रीज़ को देखें कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन से देश में सबसे ज़्यादा लिथियम रिजर्व्स पाए जाते हैं, तो नंबर वन पर आपको बोलीविया देखने को मिल जाएगा। बोलीविया के बाद सेकेंड है अर्जेंटीना, और मतलब यहाँ पर कितना कितना पाया जा रहा है तो ऊपर नंबर लिखा हुआ है, जैसे कि बोलीविया के अंदर में 21 मिलियन टन के आसपास आपको लिथियम रिजर्व्स देखने को मिल जाएंगे। अर्जेंटीना में 20 मिलियन टन के आसपास लिथियम रिजर्व्स हैं, यूएस में 12 मिलियन टन्स, चिली में 11 मिलियन टन्स, ऑस्ट्रेलिया में 7.9 मिलियन टन्स, चाइना के अंदर 6.8 मिलियन टन्स, और इंडिया का जो अभी लिथियम रिजर्व मिला था जम्मू एंड कश्मीर में, उसकी वजह से इंडिया भी यहाँ पर इस पूरी लिस्ट में आ चुका है बीच में 5.9 मिलियन टन्स के साथ में। अभी यहाँ पर इंडिया की रैंक और ऊपर जाने वाली है, चाइना को भी यहाँ पर पीछे कर देगा अगर हमें राजस्थान वाले लिथियम रिजर्व की क्वांटिटी के बारे में पता चल जाता है तो। इवन चाइना को पछाड़ कर कह सकते हो ऑस्ट्रेलिया को भी यहाँ पर इंडिया पीछे करके इस वाली रैंक पर आ सकता है, या हो सकता है कि थोड़ा और ज़्यादा क्वांटिटी में हो तो चिली को भी पीछे कर सकें, बट अभी यहाँ पर क्वांटिटी कोई श्योर नहीं है, तो इस वजह से कह सकते हो कुछ भी हम लोग अभी अनुमान नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। खैर इतना बताया गया है कि हाँ बिल्कुल जो जम्मू कश्मीर में पाया गया है उससे ज़्यादा है, तो आप कह सकते हो कि हम चिली और ऑस्ट्रेलिया के बीच में इंडिया को देख सकते हैं यहाँ पर। फिर उसके बाद जर्मनी है, फिर उसके बाद में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है, कनाडा है और फिर बाकी दूसरे कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो ये लिथियम रिजर्व्स जहाँ जहाँ पर सबसे ज़्यादा पाया जाता है उन कंट्रीज़ की रैंकिंग आपको देखने को मिल जाएगी। इसमें से जो तीन कंट्री हैं बोलीविया, अर्जेंटीना और चिली, इन तीनों कंट्रीज़ को हम लोग लिथियम ट्रायंगल के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये तीनों कंट्रीज़ आपस में बाउंड्री को शेयर करती हैं, है ना। इनका जो लोकेशन है वो इसी प्रकार से है, तो इस वजह से हम लोग लिथियम ट्रायंगल के नाम से जानते हैं। तो लिथियम ट्रायंगल में कौन से तीन देश हैं? अर्जेंटीना, बोलीविया और साथ ही साथ में चिली। और ये तीनों के तीनों देश कहाँ पर हैं? साउथ अमेरिका में आपको ये तीनों कंट्रीज़ देखने को मिल जाती हैं।
लिथियम को हम लोग वाइट गोल्ड के नाम से भी जानते हैं। लिथियम का इंपॉर्टेंस अपने आप में बहुत ज़्यादा है पूरे दुनिया भर में। जिस तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं, खासकर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तो लिथियम का यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। देखो लिथियम का जो मेन यूज़ होता है वो बैटरीज़ के अंदर होता है। जो हम लोग बैटरी यूज़ करते हैं, इवन आपका मोबाइल फ़ोन होगा, मोबाइल फ़ोन में जो बैटरी लगी हुई होगी वो भी लिथियम आयन बैटरी होगी। तो लिथियम का यहाँ सभी जगह पर यूज़ होता हुआ नज़र आता है। और न केवल बैटरी के अंदर, उसके अलावा लिथियम के और भी कई यूज़ होते हैं। लिथियम सॉफ्ट होता है, बिल्कुल सॉफ्ट शाइनी ग्रे मेटल की तरह आपको ये देखने को मिलेगा, जो कि पृथ्वी के अंदर पाया जाता है। इसको खोद कर निकालने में काफ़ी परेशानी होती है, इसको एक्सट्रैक्ट करना, और एक्सट्रैक्ट जब करेंगे तो वो रॉ फॉर्म में मिलेगा, उसको रिफाइन करना पड़ता है, फिर रिफाइन करने के बाद में हमें लिथियम मिलेगा। तो ये दोनों प्रोसेस, एक्सट्रैक्शन और रिफाइनिंग, ये दोनों ही बहुत टिपिकल काम है और भारत के पास में ये दोनों ही काम करने की जो टेक्नोलॉजीज़ हैं वो अभी के समय पर नहीं देखने को मिलेगी। तो हमें अभी काफ़ी साल लग जाएंगे इसको निकाल कर रिफाइन करने में। और मैं आपको बता दूं, एक बड़ी खबर भी ये भी है जो कि मैंने आपको बता दी थी ऑलरेडी पहले, कि इंडिया जो है क्या करने वाला है, जो जम्मू कश्मीर के अंदर में लिथियम रिजर्व्स पाए गए थे उसकी ऑक्शनिंग करेगा, नीलामी करेगा उसकी, ठीक है, उसको ऑक्शनिंग करेंगे ताकि यहाँ पर उस भंडार का प्रॉपरली यूज़ किया जा सके। बाकी लिथियम का जो यूज़ है वो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि बैटरीज़ के अंदर होता है। बैटरीज़ के अलावा भी कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी जहाँ पर लिथियम का यूज़ होता हुआ नज़र आता है, ठीक है। अब लिथियम के एक्सट्रैक्शन कहाँ कहाँ पर है, रिजर्व्स कहाँ कहाँ पर है, वो हमने करंट स्टेटस देखा है। देखो वर्ल्ड बैंक की एक स्टडी आई थी और उस स्टडी ने सिंपल तरीके से एक सजेशन दिया था। उस स्टडी ने यह बोल दिया था साफ साफ कि लिथियम जहाँ भी मिल रहा है उस देश को आने वाले समय पर बहुत फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि साल 2050 तक लगभग लिथियम की जो डिमांड है वो 500% से ज़्यादा बढ़ जाएगी, ऐसा वर्ल्ड बैंक की जो स्टडी है वो यहाँ पर हम लोगों को बताती है। और इंडिया को भी ऑब्वियसली बात है, इस स्टडी को अगर हम देखें तो बहुत फ़ायदा होने वाला है आने वाले समय में। देखो पहले भी हमारे पास में लिथियम था, लेकिन वो थोड़ा बहुत था। कर्नाटका के अंदर थोड़े बहुत टन्स में लिथियम मिला था हम लोगों को, 1600 टन के आसपास मिला था। बट जो जम्मू कश्मीर के अंदर डिस्कवरी हुई थी वो अपने आप में यहाँ पर कह सकते हो एक बहुत बड़ी डिस्कवरी थी। और अभी यहाँ पर राजस्थान में डिस्कवरी हुई है, अगेन ये भी बहुत यहाँ पर कह सकते हो कि इंडिया को ऊपर लेकर जाने वाली है। और दुनिया भर में लिथियम रिजर्व्स कहाँ कहाँ पर है वो ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया है। सवाल यह है कि चलो सर कोई बात नहीं है, अगर मिल गया है लिथियम रिजर्व, ऑब्वियस सी बात है भारत को फ़ायदा होगा, लेकिन कितना फ़ायदा हो सकता है, मतलब क्या इंपॉर्टेंस हो सकता है इसका। देखो आप खुद इमेजिन कर सकते हो, इसका इंपॉर्टेंस पहले तो ये होगा कि इम्पोर्ट के ऊपर जो डिपेंडेंसी है वो हमारी कम हो जाएगी। अभी हम लोग बहुत ज़्यादा जो लिथियम रिजर्व्स हैं, वो खाली लिथियम है, बैटरीज हैं, इन सबको यहाँ पर इंपोर्ट कर रहे हैं। इंडिया पता है आपको, मैं बता दूं साल 2021-22 में, ध्यान से सुनना, साल 2021-22 में भारत ने 14,000 करोड़ रुपए का लिथियम और लिथियम आयन को परचेज़ किया था, इंपोर्ट किया था।
14,000 करोड़। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये पैसा बच सकता है, क्यों? क्योंकि इंडिया में खुद लिथियम पाया गया है, हम लोग यहाँ पर बनाकर अपनी डिमांड पूरी कर कर जो एक्स्ट्रा होगा उसको एक्सपोर्ट करके और उल्टा पैसा कमा सकते हैं। तो डिपेंडेंसी यहाँ पर कम होगी। उसके बाद में कह सकते हो कि अफोर्डेबल बनेगा भारत के अंदर में, जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स होंगे वो थोड़े अफोर्डेबल हो जाएंगे क्योंकि इंडिया में लिथियम मिल चुका है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है और इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स हम चला सकेंगे। इसको जल्दी जल्दी जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का प्रोजेक्ट हो जल्दी जल्दी हम इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। दूसरी चीज़ यहाँ पर एक फ़ायदा ये भी होने वाला है कि भारत ने जो अपने टारगेट रखे हैं कि 2070 तक हम अपने देश को यहाँ पर कार्बन फ्री बनाएंगे, पोल्यूशन फ्री बनाएंगे, तो उसमें भी ये जो लिथियम है वो काफ़ी मदद करेगा, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर से बहुत सारा पॉल्यूशन, बहुत सारा प्रदूषण हो रहा है, तो वहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रिकल व्हीकल का यूज़ करेंगे और वो जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल होंगी उसमें बैटरीज़ का यूज़ होगा, और बैटरी कैसे बनेगी, वो लिथियम से बनेगी। ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये सारे यहाँ पर इसके काफ़ी सारे एडवांटेजेस कह सकते हो या इंपॉर्टेंस कह सकते हो, वो यहाँ पर नज़र आते हैं। खैर चैलेंजेस भी काफ़ी सारे हैं, परेशानी काफ़ी सारी हैं। परेशानियाँ ये होगा कि हम कैसे निकालेंगे इसको, क्योंकि हमारे पास में टेक्नोलॉजी की कमी है, ना इसको निकाल पा रहे हैं हम लोग और ना ही यहाँ पर इसकी सही से हम लोग रिफाइनिंग कर पाएंगे। रिफाइनिंग करने के लिए जो पूरा प्लांट होता है वो लगाना पड़ेगा और रिफाइनिंग करने का भी प्रोसेस हमारे पास में ज़्यादा कुछ खास नहीं है। तो थोड़ी बहुत चैलेंजेस भी आने वाले हैं। खैर उन चैलेंजेस से लड़ा जाएगा और कोशिश करेंगे कि इन लिथियम को प्रॉपरली निकाल कर इनको रिफाइन किया जा सके। क्लियर हो गया। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल को आप लोग GS paper number one art and culture के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हो। यहाँ पर देखो बात की जा रही है तिरुमाला टेम्पल के बारे में। तिरुमाला टेम्पल को हम लोग तिरुपति टेम्पल और भी अलग अलग नाम से जानते हैं, वो सब कुछ मैं डिस्कस करूँगा। ये टेम्पल न्यूज़ में क्यों निकल कर आया है, एक शॉकिंग खबर निकल कर आई है। आपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देखा भी होगा, मेरे सामने एक वीडियो भी आया था जहाँ पर कह सकते हो कि तिरुमाला टेम्पल के जो अंदर का वीडियो है किसी ने रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पर डाल दिया है और वो वीडियो वायरल हो चुका है। और अंदर वीडियो कह सकते हो शूट करना है ना, वीडियो कैप्चर करना पूरी तरह से सख्त तरीके से मना है। आप ना ही फोटो खींच सकते हो ना ही वीडियो बना सकते हो, सख्त मना है। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे कोई ना कोई मतलब कोई इंसान होगा जो गया और उसने यहाँ पर वीडियो कैप्चर करके सोशल मीडिया पर डाल दिया और वो वीडियो पूरी तरह से वायरल हो गया। और उससे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि तिरुमाला टेम्पल में पता है सिक्योरिटी के ऊपर में 300 करोड़ रुपए खर्चे जाते हैं हर साल। कितने? 300 करोड़। और बहुत सारी पता लेयर्स बनी हैं, मतलब पॉसिबिलिटी है ही नहीं कि आप ले जा सको वहाँ पे कोई अपना इलेक्ट्रॉनिक गैजेट। सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट प्रोहिबिटेड हैं, वो सब मना कर दिए जाते हैं, आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को अंदर टेम्पल के लेकर नहीं जा सकते हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक डिवोटी जो कि यहाँ पर पता नहीं किस तरीके से जो है वो लेके पहुँच गया होगा मोबाइल फ़ोन, जिससे जो वीडियो है वो रिकॉर्ड कर ली गई अंदर की और वो वीडियो यहाँ पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल हो चुकी है। ठीक है, तो इस वजह से यहाँ पर ये अभी तिरुपति टेम्पल न्यूज़ में बना हुआ है। ये आप लोग एक व्यू देख पा रहे होंगे, ये टेम्पल के ऊपर का अंदर जाके बेसिकली अंदर जाकर एक व्यू आपको ये दिख रहा होगा, इसको हम लोग बोलते हैं आनंद निलयम। ठीक है, ये ना बेसिकली कह सकते हो एक सैंक्टम सैंक्टोरम है, अंदर ही यहाँ पर एक मेन डीटी बैठे हुए हैं, यानी कि वेंकटेश्वरा।
जो हमारे लॉर्ड वेंकटेश्वरा हैं उनकी मूर्ति यहाँ पर अंदर ये आपको देखने को मिल जाती है। तो ये अंदर से यहाँ पर फोटो क्लिक किया गया है, वीडियो क्लिक किया गया है, इस वजह से जो है ये पूरी की पूरी न्यूज़ बनी है। खैर जो यहाँ पर टेम्पल को देखने का पूरा बोर्ड है तिरु तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम, उन्होंने बोला है कि बिल्कुल हम लोग एक इंक्वायरी कर रहे हैं और हम लोग पूरा प्रॉपरली जो है फुटेजेस देखेंगे और फुटेजेस देखने के बाद में पता लगाएंगे कौन है व्यक्ति और उसके खिलाफ कड़ा से कड़ा जो एक्शन है वो लिया जाएगा। तो हम पढ़ क्यों रहे हैं? देखो पढ़ इसलिए रहे हैं क्योंकि टेम्पल अब ये न्यूज़ में बना हुआ है और एक कारण और था जो टेम्पल न्यूज़ में था। अभी दो महीने पहले आपको पता होगा जो हमारी प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, वो यहाँ पर ये टेम्पल गई थी प्रेयर करने के लिए, है ना। तो उन्होंने पूजा की थी टेम्पल के अंदर में, उस वजह से भी यहाँ पर ये टेम्पल न्यूज़ में आया था, मुझे याद है। तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ तिरुपति टेम्पल के बारे में। जैसे मैंने बोला तिरुपति टेम्पल को हम अलग अलग नाम से जानते हैं, श्री वेंकटेश्वरा टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। देखो ये विष्णु जी का एक मेन टेम्पल है, ठीक है। अब ये कहाँ पर है तो आंध्र प्रदेश के अंदर में जो चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर जो तिरुपति जगह है वहीं पर तिरुपति में एक टाउन है तिरुमाला, तो उसी टाउन के अंदर कह सकते हो ये टेम्पल है वेंकटेश्वरा टेम्पल। आप वेंकटेश्वरा टेम्पल के नाम से भी जानते हो, तिरुमाला टेम्पल के नाम से भी, तिरुपति टेम्पल के नाम से भी और तिरुपति बालाजी टेम्पल के नाम से भी। तो ये अलग अलग नाम से यहाँ पर इस मंदिर को हम लोग जानते हैं। ये जो पूरा मंदिर है जैसे मैंने आपको बोला लॉर्ड विष्णु जी का है, तो प्रॉपरली जो ये पूरा मंदिर है वो लॉर्ड श्री वेंकटेश्वरा जी को डेडिकेट किया गया है। अब आप कहोगे कि अभी आपने बोला था लॉर्ड विष्णु जी को डेडिकेट किया गया है। देखो श्री वेंकटेश्वरा जो हैं वो विष्णु जी के ही एक अवतार हैं, विष्णु जी के ही इनकारनेशन हैं, तो लॉर्ड श्री वेंकटेश्वरा जी को यहाँ पर डेडिकेट किया गया है, ठीक है। माना जाता है यहाँ पर कि जो लॉर्ड वेंकटेश्वरा हैं, श्री वेंकटेश्वरा, वो प्रकट हुए हैं कलयुग से लोगों को यहाँ पर बचाने के लिए। और बोला जाता है जो टेम्पल है ना ये one of the richest temple है। देखो मैं क्या सेंटेंस यूज़ कर रहा हूँ, one of the richest temple. मैं ये नहीं कह रहा कि हाँ सबसे अमीर मंदिर यही है, नहीं, one of the richest temple है डोनेशन के मामले में, डोनेशन बहुत आता है, प्लस यहाँ पर इस टेम्पल का अपने आप में वेल्थ भी बहुत सारा है। आप ये इमेजिन करो वेल्थ का हिसाब मैंने जैसे बोला है, मैंने एक जो वर्ड बोला था स्टार्टिंग में, इस टेम्पल पर हर साल सिक्योरिटी के लिए तीन सौ करोड़ खर्च होता है, तीन सौ करोड़ हर साल। तो आप इमेजिन कर सकते हो यहाँ पर टेम्पल का जो वेल्थ और डोनेशन जो है वो कितने बड़े लेवल पर होता है। और तिरुपति के जो लड्डू हैं, तिरुपति लड्डू, वो बहुत फेमस हैं, ठीक है। अब वो जो लड्डू है उनके बारे में कुछ खास चीज़ें हैं, आप लोग यहाँ पर इस ये ज़रूर ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट कैसे आगे बताऊँगा। जो तिरुपति लड्डू है यहाँ पर बहुत सारे ड्राइड फ्रूट्स का यूज़ किया जाता है, इस लड्डू के अंदर में नट्स का यूज़ किया जाता है और इस लड्डू को जीआई टैग मिला हुआ है, ठीक है। जोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन का जो टैग है वो यहाँ पर दिया गया है। इतनी बात क्लियर हो गई। ये बातें तो ध्यान में रखनी है, उसके अलावा कुछ और चीज़ें ध्यान में रखनी है। आर्किटेक्चर, यानी कि ये टेम्पल बना कौन से आर्किटेक्चर में है। देखो इस टेम्पल को द्रविडियन आर्किटेक्चर में बनाया गया है। ये जो Dravidian architecture, Nagara style architecture, ये सारा का सारा आपका आर्ट एंड कल्चर का हिस्सा है। आप नितिन सिंघानिया की किताब उठाओगे आपको टेम्पल आर्किटेक्चर का चैप्टर मिलेगा, ये सारे आर्किटेक्चर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो द्रविडियन आर्किटेक्चर में द्रविडियन आर्किटेक्चर में ये मंदिर बना हुआ है। बोला जा रहा है कि लगभग थ्री हंड्रेड ए डी के अंदर में 300 एडी में यहाँ पर इस मंदिर को बनाया गया था। और इस मंदिर का जो सैंक्टम सैंक्टोरम है, जो इसको हम लोग गर्भगृह बोलते हैं, जहाँ पर मेन जो देवता होते हैं वो बैठे होते हैं, उनकी जो मूर्ति है वो यहाँ पर लगाई जाती है। मेन अंदर का जो हिस्सा होता है सैंक्टम सैंक्टोरम, जिसको गर्भगृह भी बोला जाता है। इस टेम्पल का जो गर्भगृह है उसको हम लोग आनंद निलयम के नाम से जानते हैं, जो कि आप ऊपर देख पा रहे होंगे, जिसका वीडियो कैप्चर किया गया था। ठीक है, तो इसी सैंक्टम सैंक्टोरम में मेन जगह पर जो देवता बैठे हैं वो हैं लॉर्ड वेंकटेश्वरा जी। स्टैंडिंग पोस्चर है, यानी कि खड़े होकर यहाँ पर जो पूरा मूर्ति है वो बनी हुई है और गर्भगृह में यहाँ पर उनकी जो मूर्ति है वो ईस्टर्न साइड में फेस करी हुई है, है ना। ईस्टर्न साइड में उनका फेस आपको देखने को मिलेगा। प्लस ये जो टेम्पल है, जो विष्णु जी के एट मोस्ट इंपॉर्टेंट टेम्पल्स है ना, बोला जाता है कि जहाँ जहाँ पर विष्णु जी अपीयर हुए हैं उसी में से यहाँ पर एक टेम्पल आपको ये भी देखने को मिल जाता है, तिरुमाला टेम्पल। ठीक है, अब खास बात है क्या, मतलब ये छोटी छोटी चीज़ें सर आप बता रहे हो क्या एग्जाम में पूछी जाएंगी? देखो कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। UPSC ने साल 2015 में एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या था? Which of the following have been accorded geographical indication status, यानी कि नीचे यहाँ पर आपको तीन अलग अलग चीज़ों के नाम दिए गए। पूछा गया इन तीन चीज़ों में से बताओ किस किस चीज़ को जीआई टैग मिला हुआ है। पहला बनारस साड़ी, दूसरा राजस्थान का दाल बाटी चूरमा, या फिर तीसरा तिरुपति लड्डू। तो बताओ यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो आप तो ये तो पढ़ ही चुके हो कि हाँ तिरुपति लड्डू के बारे में अभी आपने पढ़ा, हाँ इसको जीआई टैग मिला हुआ है। ठीक है, तो थर्ड वाला स्टेटमेंट तो यहाँ पर सही है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं। तो वैसे वैसे इसका सही जो उत्तर है वो है वन एंड थ्री। दो हज़ार पंद्रह के हिसाब से आप सॉल्व करोगे तो वन एंड थ्री जो है, ये पहली और तीसरी चीज़ जो है, इन दोनों को ही यहाँ पर जीआई टैग मिला हुआ है। दैट इज़ वाई जो इसका सही उत्तर हो जाएगा answer number C, one and three only. ठीक है दोस्तों, ये बात खत्म नहीं हुई है, एक चीज़ और है जिसको आपको बहुत अच्छे से सुनना है। जैसे मैंने बोला है कि जो ये तिरुमला टेम्पल है ये द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में बना है। द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर कैसा होता है, वो इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है, ऐसे शेप में ये टेम्पल बना हुआ है। टेम्पल का अंदर का जो हिस्सा है वो गर्भगृह कहलाता है, ये वाला हिस्सा जहाँ पर मेन देवता बैठे होते हैं ये कहलाता है गर्भगृह, जिसको हम सैंक्टम सैंक्टोरम के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद ये जो रीजन है इसको हम विमान बोलते हैं। ऊपर ये जो विमान आपको देखने को मिल जाएगा पूरा का पूरा, ठीक है, और ऊपर यहाँ पर ये शिखर देखने को मिलता है, ये शिखर है, ये विमान है और ये गर्भगृह है। इसके आगे एक हॉल देखने को मिलेगा, मंडप जिसको हम लोग यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है। और आगे थोड़ा सा और बढ़ोगे तो गोपुरम देखने को मिलेगा, गोपुरम जो कि हमारा एंट्रेंस गेट होता है, मेन दरवाज़ा जो होता है, ठीक है। यहाँ से एंट्री होगी इस प्रकार से, पहले हॉल फिर यहाँ पर सैंक्टम सैंक्टोरम पड़ता है। इसी को हम लोग द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर बोलते हैं। दूसरा होता है नागर स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, उसका आर्किटेक्चर थोड़ा अलग होता है। एक टेम्पल यहाँ पर देखने को मिलेगा, छोटे छोटे और भी काफ़ी सारे आपको इस प्रकार से जो शेप है वो देखने को मिल जाते हैं। और भी बहुत सारे मंडप आपको देखने को मिल जाते हैं, छोटा मंडप, बड़ा मंडप, यानी कि छोटे हॉल बड़े हॉल भी आपको देखने को मिलते हैं नागर स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में। फिलहाल अभी आपको केवल द्रविडियन ध्यान रखना है क्योंकि अभी हम द्रविडियन के बारे में पढ़ रहे हैं। क्लियर हो गया, आगे आते हैं। तो आप यहाँ पे करंट तो पढ़ ही रहे हो, साथ ही साथ में स्टैटिक की अपनी जो किताबें हैं, जैसे आर्ट एंड कल्चर की किताब का वो हिस्सा है, वो पिक्चर आपके नितिन सिंघानिया का ही जो मैंने आपको पिक्चर दिखाया था, तो आप वहाँ पे अपने स्टैटिक को जोड़ कर भी पढ़ रहे हो, ठीक है।
नाउ दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो में जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा 2000 प्लस लाइक्स का, आप उसको अचीव करवा सकते हो। सॉरी 2000 लाइक का तो हम मॉर्निंग वाले वीडियो में रखते हैं, इस बार लाइक 5000 का है। <laughs> ठीक है, 5000 लाइक्स का हम लोगों ने यहाँ पे टारगेट रखा हुआ है आज के वीडियो में, और प्लीज़ यहाँ पर इसको अचीव करवाना। साथ ही साथ में आप मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको यहाँ पे ये प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे 12,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। मेरे साथ में आप पर्सनली जुड़ सकते हो। ठीक है, नौ अगले पेज पर दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं। एक आर्टिकल तो ज़बरदस्त है ये वाला, इसको ज़रूर सुनना। अगर भाग रहे हो ना तो भागना मत, पहले इस आर्टिकल को ज़रूर सुनना, एक दिलचस्प चीज़ यहाँ पर डिस्कस की जा रही है। लेकिन उससे पहले एक आर्टिकल ये भी है, इसको हम लोग GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे क्या बात की जा रही है तो मिग 21 जो हमारा लड़ाकू विमान है, फाइटर जेट है मिग 21। अब क्या हो रहा था, इस मिग 21 को यहाँ पर जो हमारे एक ऑफिसर हैं एयरफोर्स के, वो उड़ा रहे थे। अब क्या होता है कि इसमें कोई इशू हुआ जिसकी वजह से ये मिग 21 गिर गया। कहाँ पे गिरा? राजस्थान के अंदर में जो हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर, और एक घर के ऊपर गिरा जिसकी वजह से घर में जो तीन लोग थे उन तीनों लोगों की मौत हो गई। ठीक है, खैर जो यहाँ पर पायलट चला रहे थे इस मिग 21 को वो बच गए, लेकिन घर के अंदर जो तीन लोग थे, जिस घर के ऊपर ये मिग 21 गिरा है, उन तीनों लोगों की जान चली गई है। इस वजह से यहाँ पर ये जो न्यूज़ है वो बनी हुई है। कल ये जो न्यूज़ है वो ट्रेंड भी हो रही थी। पायलट यहाँ पे इस जगह से लगभग 25 किलोमीटर दूरी पर मिला है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, तो अपना आप में खतरनाक एक्सीडेंट ये देखने को मिलेगा, और ऐसे एक्सीडेंट्स पहले भी हुए हैं। तो आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि मिग 21 के ही काफ़ी काफ़ी सारी खबरें आती रहती हैं। हमने खुद Newspaper में मिग 21 की खबरें पढ़ी हैं। ऐसे कई सारे क्रैश आपको देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि मिग 21 पुराना हो चुका है, बहुत पुराना हो चुका है। मतलब आने वाले तीन साल में यानी 2025 के अंत तक जितने भी भारत के पास मिग 21 है उनको यूज़ करना हम बंद कर देंगे, इतने पुराने यहाँ पर ये हो चुके हैं। और कह सकते हो बहुत सारे टाइम पीरियड, मतलब 400 से ज़्यादा एक्सीडेंट्स हो चुके हैं मिग 21 के, और लगभग 200 से ज़्यादा पायलट्स की जो जान है वो जा चुकी है मिग 21 के एक्सीडेंट्स की वजह से। 1960 के बाद से लगभग कह सकते हो ये जो फाइटर जेट है ना, इसके 800 से ज़्यादा वेरिएंट्स जो हैं हमारी सर्विस में काम कर रहे हैं। ठीक है, तो ये फाइटर जेट अपने आप में लंबे समय से सर्व करता हुआ नज़र आ रहा है, बट अभी काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो अभी तक मिग की वजह से 400 एक्सीडेंट्स हो चुके हैं, ऐसा यहाँ पर आर्टिकल के अंदर में बताया गया। करना क्या है, थोड़ा सा मिग 21 के बारे में जानेंगे और फिर उसके बाद में दूसरे आर्टिकल पर आएंगे। मिग 21 का इतिहास क्या है? देखो मिग 21 जो ये जेट है ना, ये भारत में सबसे ज़्यादा लंबे समय तक सर्व करने वाला फाइटर प्लेन है। और इसको किसने डिज़ाइन किया था? सोवियत यूनियन, यानी कि जो आज रशिया है ना, रशिया के आसपास छोटी छोटी और कंट्रीज़ हैं, वो सब रशिया और उसके आसपास की छोटी कंट्रीज़ मिलाकर यूएसएसआर हुआ करता था, जिसको हम सोवियत यूनियन के नाम से जाना करते थे। 1991 से पहले की बात है।
ठीक है, तो सोवियत यूनियन के समय में यहाँ पर ओके भी था, जिसको उसने यहाँ पर ये जो पूरा प्लेन है इसको डिज़ाइन किया था। ठीक है, या कह सकते हो सोवियत यूनियन ने यहाँ पर उस प्लेन को डिज़ाइन किया था। और सोवियत यूनियन ने ही यहाँ पर ये जो फाइटर एयरक्राफ्ट है ये भारत को बेचे थे, हम लोगों ने उससे परचेज़ करे थे। कब परचेज़ किए थे? 1962 की वॉर के बाद। आपको पता है उन्नीस सौ बासठ में चाइना के साथ में युद्ध हुआ था, तो उसके बाद हमने देखा कि चाइना पाकिस्तान दोनों भारत के लिए खतरा बने हुए हैं। तो हमने भी देखा कि बिल्कुल हमें भी अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाना चाहिए। तो उसके लिए क्या किया गया, इंडिया ने यहाँ पर पहला जो सिंगल इंजन वाला मिग 21 है वो अगले ही साल 1963 में परचेज़ कर लिया था। यानी 1962 में वॉर हुआ चाइना के साथ में, अगले साल हम लोगों ने परचेज़ करना स्टार्ट कर दिया। और फिर धीरे धीरे करके हमारे पास में लगभग 874 वेरिएंट्स हो गए, 874 वेरिएंट्स हम लोग यहाँ पर ले चुके हैं। अलग अलग वेरिएंट्स हमारे पास में हैं सुपरसोनिक फाइटर्स के। सुपरसोनिक फाइटर्स यानी कि जो सोवियत से बने हुए हैं। ये जो प्लेन है इस प्लेन में बहुत सारे अपडेट्स होते चले गए, जैसे जैसे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, देखो बहुत पुराने ज़माने की बात हो रही है, 1963 की बात हो रही है और अभी 2023 में है। तो धीरे धीरे करके हम लोगों ने क्या कर दिया, बहुत सारे अपडेट करते हुए चले गए इन मिग 21 के अंदर में। फिर उसके बाद में मिग 21 बाइसन आया। मिग 21 बाइसन बेसिकली क्या था, मिग 21 बिस का ही एक अपग्रेडेड वर्जन था, एक लेटेस्ट वर्जन था, ठीक है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। फिर मिग 21 एफ एल आया, जो कि यहाँ पर कह सकते हो कि एक पुराना वर्जन था एयरक्राफ्ट का, जिसने 1963 में सर्विसेज को ज्वाइन किया था। इसको साल 2013 में हमारे इंडियन एयरफोर्स ने फेस आउट कर दिया, ख़त्म कर दिया, इसका यूज़ करना बंद कर दिया। फिर इंडियन एयरफोर्स ने क्या किया, पहला मिग 21 जो बाइसन उनको मिला था वो 2001 में मिला था, और इसमें 2008 में हम लोगों ने कुछ अपग्रेडेशन किया था, कुछ चेंजेस करे थे। और अभी भारत के पास में कितने मिग 21 हैं, तो कह सकते हो भारत के पास में चार स्क्वाड्रॉन आपको देखने को मिल जाएंगे, चार अलग अलग यूनिट्स हैं मिग 21 बाइसन एयरक्राफ्ट के जो सर्विस में है इंडियन एयरफोर्स की। और हर एक स्क्वाड्रन में, हर एक यूनिट में कह सकते हो 16 से 18 ये जो एयरक्राफ्ट है वो देखने को मिल जाते हैं। दो हमारे पास में ट्रेनर वर्जन भी हैं, यानी जिससे ट्रेनिंग वगैरह दी जाती है, ठीक है। और बोला जा रहा है कि जितने भी एयरक्राफ्ट्स हमारे पास में हैं मिग 21 बाइसन वाले, इनको साल 2025 के अंत तक निकाल दिया जाएगा, रिटायर कर दिया जाएगा सर्विस से, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पुराने हो चुके हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये मिग 21 बाइसन की बात हो रही थी। तो इस प्रकार से यहाँ पे मिग मिग के कई सारे जो जहाज़ है वो आपको देखने को मिल जाते हैं, कई सारे जो एयरक्राफ्ट है बेसिकली वो देखने को मिल जाते हैं। नव आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पढ़कर मुझे अच्छा लगा, बट बाद में यहाँ पर सोच रहा हूँ कि इसको ग्राउंड रियलिटी पर अगर हम लोग इम्प्लीमेंट करते हैं, लागू करते हैं, तो उसको लागू करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। आपने क्वाड के बारे में सुना होगा, एक तो नॉर्मल क्वाड। अब नॉर्मल क्वाड नॉर्मल क्वाड में कौन कौन है? यूएस है, इंडिया है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। वो यहाँ पर आपका क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग वाला क्वाड ग्रुप है।
एक नया क्वाड बन रहा है, एक नई क्वाड की मीटिंग हुई है। नए क्वाड में कौन से चार देश हैं? यूएस, सऊदी अरेबिया, यूएई और इंडिया। इन चारों देशों के जो लीडर्स हैं इनकी कल आपस में बैठकर बातचीत हुई है और उस मीटिंग को जो सऊदी के प्रिंस हैं उन्होंने यहाँ पर यानी मोहम्मद बिन सलमान ने इस पूरी मीटिंग को होस्ट किया था। जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं आपको देख पा रहे देख पा रहे होंगे अजीत डोभाल जी को, ये पहुँचे थे इंडिया की साइड से इस पूरे मीटिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो इस मीटिंग में यहाँ पर ये गए इधर से और इन्होंने काफ़ी सारे डिस्कशन करे। तो इस नई क्वाड की मीटिंग में काफ़ी सारी चर्चा की गई है और बोला यह जा रहा है कि हम लोग फोकस कर रहे हैं गल्फ़ रीजन को इंडिया से जोड़ने के लिए। ठीक है, एक बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा गल्फ़ रीजन के अंदर में जो कि भारत को जोड़ेगा। कहोगे मामला कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे समझ में नहीं आएगा, मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ, वहाँ से आपको समझ में आएगा। दोस्तों यहाँ पर आप लोग वर्ल्ड मैप देख पा रहे होंगे। अब वर्ल्ड मैप में आपको यहाँ पर ये एशिया देखने को मिल जाएगा, इधर आपको मिडिल ईस्ट वाला रीजन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अगर यहीं पर हम लोग गल्फ़ रीजन की बात करते हैं, गल्फ़ रीजन कौन सा है, तो मैं अभी एक बाउंड्री ड्रॉ करूँगा, उसको देखना। ये जो मैंने बाउंड्री, ये जो सर्कल बनाया है ना, यही है गल्फ़ रीजन, जिसमें सऊदी अरेबिया, यूएई, ओमान, ये सारे देश आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। ये पूरा का पूरा गल्फ़ रीजन है। इधर आपको ये इंडिया देखने को मिलेगा। तो अभी इस मीटिंग में कौन कौन था? सऊदी अरेबिया, यूएई, यूएसए और इंडिया। इन चारों कंट्रीज़ का मेन मकसद क्या है कि चाइना का जो पूरा का पूरा डिपेंडेंस है इस पूरे रीजन में, जो चाइना का इन्फ्लुएंस है इस पूरे रीजन में, उसको ख़त्म किया जा सके। और ख़त्म कैसे करेंगे? इस वाले रीजन को इंडिया से जोड़ा जाएगा। अब वो कैसे जोड़ा जाएगा? तो ये जो गल्फ़ रीजन है ना, गल्फ़ रीजन को भारत से जोड़ने के लिए यहाँ पर ये डिस्कशन किया गया है। इसमें क्या होगा, भारत के इधर बंदरगाह आपको देखने को मिल जाएंगे, पोर्ट्स अलग अलग देखने को मिल जाएंगे, और इधर सऊदी अरेबिया में क्या करा जाएगा, बहुत सारी जो रेलवे लाइन्स है वो बनाई जाएंगी। ठीक है, यानी कि इस गल्फ़ वाला रीजन में बहुत सारी रेलवे लाइन्स बनाई जाएंगी और रेलवे लाइन यहाँ तक आ जाएगी। अब सपोज़ इंडिया को कोई सामान इधर गल्फ़ रीजन में भेजना है और गल्फ़ रीजन से ऊपर अगर यूरोप में हमें कोई सामान भेजना है तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, सीधा यहाँ से हमने जहाज़ में सामान लोड किया, लोड करने के बाद में यहाँ पर भेजा और यहाँ से ट्रेन के माध्यम से ऊपर जाएगा। और इधर इसराइल में आपको पता है हमारा बंदरगाह भी हाइफा पोर्ट है ना, वहाँ से हम ऊपर पूरे यूरोप तक जा सकते हैं। तो ये यहाँ पर पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है, इसको लेकर ये पूरी मीटिंग चल रही है। यानी कि चाइना को छोड़कर इस पूरे एरिया में एक कनेक्टिविटी बन जाएगी, India, Europe, Gulf region, Middle East सब एक दूसरे से यहाँ पर जुड़ जाएंगे, जो कि बेहतरीन तरीके से व्यापार कर सकेंगे। तो आपका क्वेश्चन होगा कि अभी हम लोग अगर ऊपर यूरोप में जाना है या हमें रशिया पहुंचना है तो हम लोग कैसे जाते हैं? तो ईरान का हमारे पास में बंदरगाह पोर्ट, आपका ईरान का बंदरगाह देखने को मिल जाता है यहाँ पे चाबहार पोर्ट है ना। चाबहार पोर्ट भारत ने डेवलप किया है, तो ये रास्ता यूज़ किया जाता है। लेकिन ये रास्ता थोड़ा सा कमज़ोर क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि ईरान एक ऐसा देश है जिसके ऊपर ढेर सारे सैंक्शन लगे हैं, एफ ए टी एफ के अंदर में ब्लैक लिस्ट में है ये देश, है ना। यूएस ने काफ़ी सैंक्शंस लगा रखे हैं, पोर्ट हम लोग अपना प्रॉपरली यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। तो ये पोर्ट कहीं ना कहीं आज के समय पर हम लोग को ऊपर रशिया तक लेकर जाता है, फिर भी यहाँ पर यूरोप तक पहुँचना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो रास्ता है ये ख़त्म हो जाएगा, ये रास्ता मतलब ये रास्ता रहेगा कोई बात नहीं, लेकिन ये वाला जो है ना कि गल्फ़ रीजन को जोड़ दिया जाए वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ठीक है, यहाँ पे क्या किया जाएगा, हमारे बंदरगाह यहाँ पर हैं, इधर यहाँ पे बहुत सारी रेलवे लाइन बनाई जाएगी। सऊदी अरेबिया ओमान के अंदर में रेलवे लाइन बनाने के लिए भारत को ये प्रोजेक्ट मिलेगा, क्योंकि इस रीजन में इंडिया ही सबसे बड़ी रेलवे लाइन को यहाँ पे कह सकते हो मैनेज कर रहा होगा। और इंडिया ने बहुत सारे जो रेल प्रोजेक्ट्स अपने देश में चला रखे हैं और हम जानते हैं कि कैसे एक मजबूत और स्टेबल रेलवे लाइन्स को बनाया जा सकता है। ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पर भारत को प्रोजेक्ट मिल सकते हैं और यहाँ पर रेलवे लाइन बनाई जाएगी, जिससे हमारी जो कनेक्टिविटी है यहाँ से यहाँ पहुँच पाएगा सामान, यहाँ से कहाँ पे पहुँच पाएगा, इधर गल्फ़ रीजन में, और गल्फ़ रीजन से सीधा ऊपर पहुँच पाएगा यूरोप के अंदर। मतलब यूरोप तक सामान पहुँचना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा भारत के लिए, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है इस प्रोजेक्ट के अंदर में। लेकिन अगेन वही बात है, इसको इम्प्लीमेंट करना थोड़ा सा मुश्किल है, बट देखते हैं किस प्रकार से यहाँ पर इसको लागू किया जाएगा। तो वही बात है यहाँ पर लिखी हुई है, किस किस के साथ में बातचीत की है, कैसे कैसे यहाँ पर इन्होंने अपने जो विजन है वो शेयर करे हैं चाइना को काउंटर करने के लिए, चाइना का इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए। ये मिडल ईस्ट, यूरोप और भारत, इन तीनों ही कंट्रीज़ को इस पूरे लाइन को जोड़ना चाहते हैं। इसलिए यहाँ पर यूएस, साथ ही साथ में यहाँ पर इंडिया, यूएई और सऊदी अरेबिया, ये चारों साथ में आ चुके हैं। क्लियर हो गया। नाउ आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। अगेन पांच और चीता मंगाए जा रहे हैं हमारे कोनो नेशनल पार्क के अंदर में, और जल्दी उन पांच चीता को रिलीज़ कर दिया जाएगा ऐसा बताया जा रहा है। यानी जून से, जून के महीने से पहले पहले ये पांच चीता आ जाएंगे और नामीबिया साउथ अफ्रीका से इन चीता को लेकर आया जाएगा। और अभी तक बोला जा रहा है, मतलब पिछले साल सितंबर 2022 में जो है पहली बार चीता को कोनो नेशनल पार्क में हम लेकर आए थे, और सितंबर 2022 से अब तक, यानी कि अभी जो मई का महीना चल रहा है, अब तक अगर हम बात करें तो लगभग 20 के आसपास जो चीता है वो आ चुके हैं। कितने? 20 चीता को हम नामीबिया और साउथ अमेरिका से मंगा चुके हैं, जिसमें से दो चीता की डेथ हो चुकी है, ये भी हमने डिस्कस किया था। ठीक है, तो बोला जा रहा है कि अभी पाँच और चीता, जिसमें से तीन फीमेल होंगे और दो मेल होंगे, इनको जल्दी रिलीज़ किया जाएगा कोनो नेशनल पार्क के अंदर में, यानी टोटल अभी यहाँ पर पच्चीस हो जाएंगे। तो ये स्टेटमेंट निकल कर आया है और कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो चीता है आ, ये इंडिया में बहुत पहले ख़त्म हो चुका है, आपको पता ही है, है ना। और अभी जो दो चीता की डेथ हुई है उसके बारे में बताया गया है, एक की किडनी फेलियर की वजह से, एक का हार्ट फेलियर की वजह से जान गई है, है ना, उसके बारे में बताया गया है। देखो हमारा एक लॉन्ग टर्म प्लान है। प्लान यहाँ पर एक ही, देखो इंडिया में चीता ऑलरेडी उन्नीस सौ बावन में ख़त्म हो गए थे, नाइनटीन फिफ्टी टू में एक्सटिंक्ट हमने डिक्लेयर कर दिया, और उसके बाद से हम लोग को हम लोगों ने चीता देखा ही नहीं इंडिया के अंदर में। और एशिया में जो ओवरऑल चीता पाए जाते हैं वो इंडिया में नहीं है, वो केवल और केवल ईरान में है, और वो भी कुछ ही मात्रा में बचे हैं, पचास साठ चीता बचे हुए हैं, वो ईरान में है। और जो अभी हम अफ्रीका से चीता मंगाएं ये अफ्रीकन चीता हैं। कौन से वाले? अफ्रीकन चीता, नाम से पता चल रहा है ये पूरे अफ्रीकन कंट्रीज़ में पाए जाते हैं, इनकी संख्या भी अच्छी खासी है।
तो इन चीता को यहाँ पर अभी पाँच और मंगाए जाएंगे और इनको भी कहाँ पर रिलीज़ किया जाएगा? कूनो नेशनल पार्क में। कूनो नेशनल पार्क कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के अंदर ये नेशनल पार्क आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखो एक बात और बताई जा रही है, बोला जा रहा है कि काफ़ी सारे एक्सपर्ट्स हैं, उनका कहना यह है कि अभी और चीता को इस वाले एरिया में रिलीज़ नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि यहाँ पर इस एरिया में चीता की संख्या बढ़ जाएगी तो जो रिसोर्स है उसकी कमी हो जाएगी, ठीक है, जो शिकार है चीता को वो नहीं मिलेगा, है ना। तो रिसोर्स की कमी देखने की वजह से यहाँ पर चीता की जान जा सकती है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है, कि इस जगह में मतलब ये जो कूनो नेशनल पार्क है इसमें एरिया कम पड़ सकता है इन चीता के लिए, इस वजह से यहाँ पर और चीता को रिलीज़ नहीं करना चाहिए, ऐसी भी बातें यहाँ पर बोली जा रही हैं काफ़ी सारे एक्सपर्ट्स के थ्रू, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई। अब थोड़ा सा हम लोग रिवीजन करते हैं चीता के बारे में। वैसे तो कई बार पढ़ चुके हैं लेकिन थोड़ा बहुत रिवीजन करते हैं। हमारे देश में आखिरी बार जो चीता देखा गया था वो उन्नीस सौ सैंतालीस में, जब देश आज़ाद हुआ तभी यहाँ पर आखिरी बार कह सकते हो नाइनटीन फोर्टी सेवन में चीता देखा गया, वो भी छत्तीसगढ़ के अंदर में। उसके बाद से चीता दिखाई नहीं पड़ा। अब जब कुछ साल तक दिखाई नहीं पड़ा तो नाइनटीन फिफ्टी टू में हम लोगों ने चीता को विलुप्त डिक्लेयर कर दिया, एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया कि भारत से चीता पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। और तब से अभी तक कोई भी स्टेप नहीं उठाया गया था। लेकिन अभी कह सकते हो पिछले साल दो हज़ार बाईस में हमने चीता को वापस री इंट्रोड्यूस किया, बट अब की बार अफ्रीकन चीता को हम लोग लेकर आए इंडिया में और इंडिया में लाकर हम लोगों ने उन चीता को यहाँ पर रिलीज़ कर दिया। जो चीता है कहीं ना कहीं जो ये कैट की स्पीशीज़ होती है ना, जो बिल्लियों की स्पीशी है, उसी में से यहाँ पर कह सकते हो ये बिग कैट की स्पीशीज़ होती हैं, उनमें से एक बहुत पुरानी प्रजाति है। चीता मायोसिन एरा को बिलोंग करता है। मायोसिन एरा मतलब आज से पाँच साल, पाँच मिलियन साल पुरानी भी यहाँ पर इसकी प्रजाति देखने को मिलेगी। यानी कि चीता के जो पूर्वज है, इसके जो एंसेस्टर्स हैं, वो पाँच मिलियन साल पहले रहा करते थे, यानी कि पाँच मिलियन साल पहले की ये प्रजाति आपको देखने को मिल जाती है। जो चीता है दुनिया का सबसे तेज़ दौड़ने वाला मैमल है, जो अफ्रीका और एशिया में रहता है। जब बात करते हैं अफ्रीकन चीता की, जो कि अभी भारत में मंगाए गए हैं, तो इसका साइंटिफिक नेम है एसिनोनिक्स जुबेटस। और ध्यान रखना जो एशियाटिक चीता है वो एशियाटिक चीता से थोड़ा सा भारी होता है अफ्रीकन चीता, ठीक है। जो हम लोगों ने भारत में मंगाया है ना अफ्रीका वाला चीता, इसका कलर भी थोड़ा गोल्डन कलर का होता है और एशियाटिक वाले से थोड़ा सा मोटा होता है ये चीता, और थोड़ा सा बड़ा भी साइज़ में आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो हम लोगों ने अफ्रीकन चीता को प्रोटेक्शन स्टेटस किस प्रकार से दे रखा है, तो I U C N red list में इसको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि इसकी संख्या कम हो रही है तो इसको सुरक्षा देने के लिए वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है। साइट्स में अपेंडिक्स वन में और, और उसके बाद में जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें शेड्यूल टू में रखा गया है। तो इस प्रकार से आपने ये डायरेक्टली एज इट इज़ रटना होगा क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। ये बात थी अफ्रीकन चीता की जो हमने मंगाया है। अब बात है एशियाटिक चीता की, जो कि इंडिया में पहले पाए जाते थे बट ख़त्म हो गए। अभी केवल और केवल एशियाटिक चीता केवल और केवल ईरान में है और वो भी कुछ ही संख्या में है। तो एशियाटिक चीता की अगर हम बात करते हैं तो अफ्रीकन से थोड़े छोटे होते हैं, इनकी संख्या कुछ तीस चालीस के आसपास बची हुई है ईरान के अंदर में। और इसी वजह से जब हम लोग प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करते हैं तो इन एशियाटिक चीता को I U C N red list में क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है। क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी का मतलब यहाँ पर यह है कि ये चीता बहुत ही ज़्यादा खतरे में आपको देखने को मिलेंगे, ये बिल्कुल ख़त्म होने वाले हैं, ठीक है। यानी कि चालीस पचास बचे हों, चालीस पचास ख़त्म हो जाएंगे तो इनको भी विलुप्त डिक्लेयर कर दिया जाएगा, यानी दुनिया से ख़त्म हो चुके हैं।
फिर उसके बाद में साइट्स में अपेंडिक्स वन में रखा गया है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में शेड्यूल टू में यहाँ पर इन चीता को यानी कि एशियाटिक वाले चीता को रखा गया है। तो ये थी बात कंप्लीट अफ्रीकन और एशियाटिक चीता को लेकर। देखो एक बात का ध्यान रखना, बहुत सारे एग्जामिनेशन में यानी कि UPSC को छोड़कर अगर हम बात करें, कई सारे वनडे एग्जामिनेशन के अंदर चीता को लेकर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आगे भी पूछे जाएंगे क्योंकि लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। अब की बार जो UPSC का प्रीलिम्स होगा, हो सकता है कि वहाँ पर भी कोई ना कोई क्वेश्चन नजर आए, बट UPSC अनप्रेडिक्टेबल है, हम उसको ये अंदाज़ा लगा नहीं सकते। हर बार सरप्राइज़ मिलता है। आज भी मतलब इस बार भी जो अट्ठाईस मई को पेपर होने वाला है, कोई ना कोई सरप्राइज़ देखने को मिलने वाला ही है। ठीक है, खैर देखते हैं क्या होता है, बट अभी के लिए इतना ध्यान रखो। आगे आते हैं, नौ आते हैं वर्ल्ड पेज पर, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, मैंने आपको सुबह भी वाले वीडियो में पढ़ाया है और अभी दो तीन दिन पहले ही पढ़ाया था कि एक अभ्यास जो है वो चल रहा है, जिस अभ्यास का नाम है A I M E twenty three. इस अभ्यास की फुल फॉर्म क्या होगी? ए से है आसियान, ए से क्या है आसियान, आसियान मतलब association of South East Asian nation, जिसमें दस देश हैं। तो ये दस देशों का ग्रुप हो गया और आई से इंडिया हो गया। तो आसियान और इंडिया दोनों मिलकर आपस में क्या कर रहे हैं, एक मैरीटाइम एक्सरसाइज कर रहे हैं, एक अभ्यास कर रहे हैं समुद्र में, और ख़ासकर साउथ चाइना सी में, जो चाइना के सदर्न रीजन में है ना, साउथ चाइना सी, वहाँ पर अभ्यास चल रहा है। इंडिया ने पार्टिसिपेट किया है, इंडिया के साथ साथ यहाँ पर जो दस आसियान कंट्रीज़ है वो भी यहाँ पर अपना अभ्यास कर रही हैं। अभी जब अभ्यास कर रही थी तो पीछे से क्या होता है, चाइना का एक बोट, चाइना की यहाँ पर एक नाव आती है और कहीं ना कहीं यहाँ पर इनको ओवरटेक करके आगे निकल जाती है। तो बोला यहाँ पर यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं जो चाइना है वो इंटरप्ट कर रहा है इस अभ्यास के अंदर में। वियतनाम में मतलब एक इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट है वियतनाम के अंदर में, उन्होंने बोला कि जो चाइना है वो कहीं ना कहीं हमारे इस नेवल एक्सरसाइज को डिसरप्ट करना चाहता है, इस एक्सरसाइज को यहाँ पर बंद करना चाहता है, है ना। इस चक्कर में मतलब चाइना का एक इंटरफेरेंस देखने को मिला इस अभ्यास के अंदर में, जैसा मतलब नॉर्मली ऐसा होता नहीं, बट चाइना की हरकतें हैं, सभी जानते हैं, तो ऐसा यहाँ पर इन्होंने करके दिखाया। ठीक है, यानी कि बोला जा रहा है कि चाइना कहीं ना कहीं इस अभ्यास को रोकना चाहता है जो साउथ चाइना सी के अंदर में हो रहा है। कौन कौन सी कंट्रीज़ के बीच में? आसियान के अंदर में दस देश आते हैं और इधर यहाँ पर इंडिया है, इन ग्यारह देशों के बीच में इस अभ्यास को किया जा रहा है। थोड़ा सा मैं और डिटेल्स आपको बता देता हूँ। हमने हाल ही में डिस्कस किया था क्योंकि भारत ने अपने दो जहाज़, दो लड़ाकू जहाज़ जो हैं वॉरशिप, वो यहाँ पर भेजे हैं इस अभ्यास के अंदर में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो ये जो दो हज़ार तेईस का ये अभ्यास है, ये कह सकते हो कि पहली बार इंडिया जो है कह सकते हो आसियान के साथ में इन्वॉल्व होकर इस अभ्यास को कर रहा है। मतलब पहली बार भारत आसियान के साथ में इस प्रकार का एक बड़ा अभ्यास कर रहा है। इससे क्या होगा, आसियान के जो ये दस देश हैं इनके साथ में भारत के जो रिलेशंस है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होंगे और कह सकते हो कि इनके जो डिफेंस रिलेशंस है वो भी यहाँ पर इंप्रूव होते हुए नजर आएंगे। और जैसे ये अभ्यास होता आता है तो इस अभ्यास के बाद इंडिया जो है आसियान कंट्रीज़ के साथ में कह सकते हो चौथा पार्टनर बन जाएगा, यानी कि आसियान के जो दस देश हैं इनके साथ में चौथा डायलॉग पार्टनर बन जाएगा। इससे पहले क्या तीन देश और पार्टनर बन चुके हैं? हाँ, यानी कि रशिया, चाइना, यूएस पहले से यहाँ पर आसियान कंट्रीज़ के साथ में डायलॉग पार्टनर हैं, भारत चौथा पार्टनर बन जाएगा ऐसा बोला जा रहा है। फिर उसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि इंडिया की जो वॉरशिप गई हैं उसमें से दो जहाज़ यहाँ पे इंडिया ने भेजे हैं। एक है आईएनएस दिल्ली जो कि इंडिया ने खुद ही बनाया है, ये हमारा एक डिस्ट्रॉयर है। डिस्ट्रॉयर मतलब बड़े साइज़ का जहाज़ जो कि युद्ध के अंदर यूज़ किया जाता है, जिसमें बहुत सारे जो हथियार हैं वो यहाँ पर यूज़ किए जाते हैं, मतलब बहुत सारे हथियार इसमें लगे हुए हैं। दूसरा है हमारे पास में आईएनएस सतपुरा जिसको भेजा गया है, यानी इंडियन नेवल शिप सतपुरा। एक शिवालिक क्लास का फ्रीगेट है ये। अब फ्रीगेट क्या होता है, देखो फ्रीगेट भी लड़ाकू जहाज़ होते हैं जिसमें काफ़ी सारे हथियार मिसाइल लगे होते हैं, लेकिन डिस्ट्रॉयर से थोड़ा सा छोटा होता है फ्रीगेट, बस इतना फ़र्क है। क्लियर हो गया। तो ये दो नेवी शिप्स को यहाँ पर भेजा गया है अभी इस लड़ाई के लिए। अब बात यहाँ पर यह है कि ये तो आपने मतलब सॉरी इस अभ्यास के लिए ये तो आपने समझ लिया। अब थोड़ा सा आसियान के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि इसी आसियान के साथ में ये पूरा का पूरा अभ्यास चल रहा है। आसियान में टोटल दस देश हैं, वो दस देश कौन कौन से हैं फटाफट उसको देखो। तो यहाँ पर है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Laos, Myanmar, Cambodia और वियतनाम। ये दस कंट्रीज़ आपको देखने को मिल जाती हैं आसियान में। तो आसियान इन दस कंट्री का एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि इनकी सरकारें आपस में मिलकर काम कर रही होती हैं। इस बॉडी को 1967 में बनाया गया था एक डिक्लेरेशन को साइन करके। उस डिक्लेरेशन का नाम है बैंकॉक डिक्लेरेशन, ठीक है। और इन कंट्रीज़ का मेन मकसद है कि आपस में इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सिक्योरिटी, मिलिट्री और एजुकेशनल रिलेशंस को मजबूत करें, इन सभी मामले में आपस में कॉपरेट करके काम करें, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। ये भी यहाँ पे वर्ल्ड पेज पर है। तो वर्ल्ड पेज पर एक और आर्टिकल है जहाँ पे बोला जा रहा है कि जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग, वो अभी क्या करने वाले हैं, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के लीडर्स के साथ में पहली मीटिंग को होस्ट करने वाले हैं। तो चाइना के प्रेसिडेंट जल्दी क्या करेंगे, कह सकते हो दो दिन का समिट चलेगा सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ में। बोला जा रहा है अट्ठारह और उन्नीस मई को यहाँ पर ये समिट हो सकता है, ठीक है। अट्ठारह उन्नीस मई तारीख दे रखी है, जहाँ पे चाइना मेन फोकस करेगा कि जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं इनके साथ में रिलेशंस को और इम्प्रूव किया जाए। पहले से यहाँ पर चाइना बहुत सारा investment in central Asian countries में कर चुका है। मैंने जैसे बोला है कि चाइना ने कह सकते हो कि जो नेचुरल गैस रिजर्व्स है, क्योंकि जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है ना यहाँ पे नेचुरल गैस के भंडार पाए जाते हैं, उन नेचुरल गैस रिजर्व को निकालने के लिए बहुत सारा इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी चाइना इन देशों में कर चुका है। और चाइना ने और भी इन्वेस्टमेंट कर दिया है, खासकर ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है ना, ये कहीं ना कहीं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा भी है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो कि चाइना का एक मेगा प्रोजेक्ट है, सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जहाँ पर दुनिया भर को कनेक्ट करने की बात करता है, उसका हिस्सा भी ये सेंट्रल एशियाई देश आपको देखने को मिल जाते हैं। तो उनके साथ में मीटिंग हो कि अभी मीटिंग हुई नहीं है, होगी, बस खाली इसके बारे में चर्चा की जा रही है। सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं कौन कौन सी, पहले ये तो बता दो, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर जानने के लिए। सेंट्रल एशिया के अंदर टोटल पाँच देश आते हैं, वो पाँच देश कौन कौन से हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इधर आपको नीचे इंडिया नज़र आएगा, ठीक है, यहाँ पर मैं एरो बना रहा हूँ, इधर इंडिया का जम्मू कश्मीर आपको दिख रहा होगा, है ना। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ऊपर ये सारी की सारी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं।
सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में कौन कौन से देश हैं? तो यह है सेंट्रल एशिया पूरा, इसमें पांच देश हैं। पांच देश कौन कौन से हैं? कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान। लास्ट में स्थान स्थान लगे हैं, ठीक है। अफगानिस्तान पाकिस्तान नहीं है इसमें, खाली कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान और किर्गिस्तान। ये पांच देशों का पूरा का पूरा ग्रुप है जिसको हम लोग सेंट्रल एशियाई देश बोलते हैं, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ बोलते हैं। तो ये हुआ वर्ल्ड पेज समाप्त। नेक्स्ट आर्ट पेज पर आते हैं। अगला पेज हमारा बिजनेस सेक्शन है, देखेंगे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट आर्टिकल को। दो आर्टिकल आपको मेनली काम के देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर, ये दोनों, और उसमें से भी खासकर जो सबसे ज़्यादा काम का है वो आपको ये वाला आर्टिकल देखने को मिलेगा। क्या बात की जा रही है, जो भारत का जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो हमारा सेंट्रल बैंक है, उसका जो गोल्ड रिजर्व है वो बढ़ गया है। चौंतीस टन से हमारा गोल्ड रिजर्व बढ़ गया है साल 2023 के अंदर में, यानी कि भारत की जो करेंसी है वो और ज़्यादा मजबूत होती हुई नजर आएगी। अभी बोला जा रहा है कि पहले हमारा कितना गोल्ड रिजर्व था, तो पहले हमारे पास में लगभग 760 के आसपास, 760 टन के आसपास गोल्ड था। बट अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गोल्ड बढ़ चुका है, क्योंकि इन्होंने कितना परचेज़ किया है, चौंतीस टन अभी रिसेंटली परचेज़ किया है। तो चौंतीस टन परचेज़ करने के बाद यहाँ पर क्या हो चुका है, ये जो नंबर है ये बढ़कर 794 के आसपास हो चुका है। एग्जैक्टली अगर हम लोग बात करें 794.64 टन के आसपास सारा का सारा जो गोल्ड रिजर्व है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास में हो गया है। और जितना भी हमारे पास में 794 कह लो या 795 टन के आसपास जो हमारे पास में, हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास में गोल्ड रिजर्व है ना, इसमें से 437 टन जो है वो तो हम लोगों ने बाहर विदेश की जो बैंक है उसमें रख रखा है, बैंक ऑफ इंग्लैंड में और बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट में। बाकी जो 301 टन के आसपास गोल्ड है वो हमारे देश में ही आपको देखने को मिल जाएगा। सवाल यह है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इस गोल्ड को क्यों परचेज़ कर रहा है? गोल्ड को परचेज़ कर रहा है अपना फॉरेक्स रिजर्व को मजबूत करने के लिए, क्योंकि आपको पता होगा किसी भी देश की अगर हम लोग बात करते हैं उन देश का अपना एक फॉरेक्स रिजर्व होता है। फॉरेक्स रिजर्व होना उसके पास में ज़रूरी है, इसी के बेसिस पर यहाँ पे सारा काम हो पाता है, इसी के बेसिस पर कंट्री की मुद्रा थम पाती है। जैसे एग्जाम्पल अगर हम रिसेंटली श्रीलंका का एग्जाम्पल लें तो श्रीलंका का फॉरेक्स रिजर्व बहुत ही कम हो गया है, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। श्रीलंका पे उधार ज़्यादा है, उनका फॉरेक्स रिजर्व बहुत कम है। और फॉरेक्स रिजर्व ही बताता है कि उस देश की करेंसी कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगी, कि उस देश की इकोनॉमी कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगी। तो फॉरेक्स रिजर्व में बेसिकली चार चीज़ें आती हैं, चार चीज़ों से मिलकर फॉरेक्स रिजर्व बनता है, जिसमें तो एक तो हो रहा है फॉरेन करेंसी, एक होती है फॉरेन करेंसी, यानी कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है ना वो कुछ फॉरेन करेंसी भी अपने पास में रखता है, जैसे कि जो डॉलर हो गया, डॉलर को यहाँ पे अपने पास में रखता है, ढेर सारा डॉलर हम लोग जमा करके रखते हैं। उसके अलावा और भी जो मजबूत स्ट्रॉन्ग करेंसीज हैं उनको यहाँ पर रखते हैं अपने पास में, ठीक है। तो फॉरेन करेंसी भी होती है। दूसरी चीज़ यहाँ पर गोल्ड भी रखा जाता है, तो उसमें हम लोग कहते हैं उसका गोल्ड रिजर्व, तो गोल्ड भी रखा जाता है। तो अभी यहाँ पर भारत के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में खासकर फॉरेन रिजर्व में अगर हम लोग बात करें तो गोल्ड कितना आ चुका है, 795 टन के आसपास आपको ये गोल्ड देखने को मिलेगा। और उसके अलावा दो चीज़ें और होती हैं, एक ध्यान रखना, मैं आप बस खाली आपको ये पिक्चर दिखा रहा हूँ, यहाँ पे फोकस मत करो, केवल इन चार चीज़ों के ऊपर मेन फोकस करना।
फॉरेक्स एक्सचेंज और रिजर्व बनता है ना किसी भी देश का, वो चार चीज़ों से मिलकर बनता है। नंबर वन, उस देश के पास में कितना फॉरेन करेंसी एसेट है, विदेशी मुद्रा कितनी है। नंबर टू, उस देश के पास में कितना सोना है, गोल्ड रिजर्व्स कितने हैं। Number three, special drawing rights यहाँ पर कितने हैं। Special drawing rights basically international monetary fund से रिलेटेड है, एक लंबा कॉन्सेप्ट है, बस खाली आप ऐसे मोटा मोटा ध्यान रख सकते हो कि यहाँ स्पेशल ड्राइंग राइट्स भी इसमें होता है। Number four, international monetary fund जो बॉडी है ना, इसके अंदर में एक देश की पोजीशन होना वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन चार चीज़ों से मिलकर यहाँ पर किसी भी देश का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बनता है, ध्यान रखना है। अब ऐसा क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये भी UPSC का एक सवाल है जो कि साल 2013 में पूछा गया था और कह सकते हो एक सिंपल सा सवाल यहाँ पर पूछा गया था। सवाल क्या था, which one of the following groups of item is included in India's foreign exchange reserve. Bharat का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है बेसिकली उसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं ये आपसे यहाँ पर पूछा गया था। ठीक है, पहला ऑप्शन दिया गया है फॉरेन करेंसी एसेट, हाँ होता है। स्पेशल ड्राइंग राइट, ये भी होता है। लोन फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज, ऐसा तो हमने नहीं पढ़ा, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में लोन वगैरह थोड़ा ना होता है, तो पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। Second statement, foreign currency asset, हाँ होता है, गोल्ड होता है, और साथ ही साथ में मतलब आरबीआई का जो गोल्ड होल्डिंग है वो होता है, प्लस स्पेशल ड्राइंग राइट्स, हाँ ये भी होती है, मतलब ये थोड़ा सही लग रहा है, तीनों के तीनों करेक्ट हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, तीसरे स्टेटमेंट को देखते हैं। फॉरेन करेंसी एसेट होता है, लोन, लोन की बात ही नहीं हुई है तो ख़त्म ये वाला। फिर लास्ट देखो, फॉरेन करेंसी एसेट होता है, गोल्ड भी होता है, लोन की फिर से बात हो रही है तो लोन तो होता ही नहीं है वैसे भी, तो तीनों के तीनों यानी कि फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट गलत हैं, केवल और केवल सेकंड वाला स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बनता है उसमें चार चीज़ें होती हैं। वो चार चीज़ें क्या क्या होती हैं, foreign currency asset, gold holding, और उसके बाद में स्पेशल ड्राइंग राइट्स, और साथ ही साथ में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अंदर एक पोजीशन होनी भी ज़रूरी है। समझ गए? चलो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में बात की जा रही है कोयले के बारे में। तो कोयले का जो इंपोर्ट है वो हमने बढ़ा दिया है, थर्टी परसेंट से कोयले का इंपोर्ट बढ़ा है साल 2023 के अंदर में। तो अभी यहाँ पर 162 मैट्रिक टन के आसपास यहाँ पर हो चुका है। इंडिया का जो कोयले का इंपोर्ट है 30 परसेंट से यहाँ पर इंक्रीज़ हो चुका है, अभी 162 मिलियन टन, मैट्रिक टन बोल रहा हूँ, 162 मिलियन टन के आसपास 2022-23 के अंदर भारत का कोयले का इंपोर्ट देखने को मिल जाएगा। पिछले साल ये इंपोर्ट बहुत कम था, पिछले साल था 124 मिलियन टन और अब की बार बढ़कर ये एक सौ बासठ मिलियन टन पहुंच चुका है, ऐसा एग्जैक्टली यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। ठीक है, और दूसरी तरफ जो कोकिंग कोल होता है वो भी हम लोगों ने ज़्यादा इंपोर्ट किया है इस बार, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ये साल 2022-23 की बात कर रहा हूँ, और साल 2021-22 में मैंने बताया साल 2021-22 में थोड़ा सा कोयला हमने कम इंपोर्ट किया था, बट साल 2022-23 में थोड़ा ज़्यादा कोयला हम लोगों ने इंपोर्ट किया है। तो एक ओवरऑल डेटा है, आपसे कहीं नहीं पूछा जाएगा कि कितना कोयला इंपोर्ट किया, कितना कोयला नहीं इंपोर्ट किया, ऐसा कहीं पर भी सवाल नहीं बनता है दोस्त, आपने देखा होगा, है ना। करना क्या है, बस खाली कोयले के बारे में जान लेना, क्योंकि ज्योग्राफी में आपका जो भी रिसोर्सेज हैं उसके अंदर ये एक मेन टॉपिक आ जाता है। कोयले के बारे में ज़रूर से जान लो, कोयला होता क्या है। अब ये भी जानना ज़रूरी है, हाँ क्वेश्चन पूछे गए, कई बार क्वेश्चन पूछे गए, दो तीन क्वेश्चन हैं, और 2022 में पिछले साल ही कोयला सेक्टर से एक क्वेश्चन आया था, याद होगा प्रीलिम्स के अंदर में, थोड़े दिनों पहले मैंने आपको सॉल्व भी करवाया है वो।
तो कोयले की जब बात करते हैं तो कोयला क्या है? कोयला बेसिकली यहाँ पर एक प्रकार का फॉसिल फ्यूल है जो कि मतलब ब्लैक गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। इसको हम लोग काला सोना भी बोलते हैं, ब्लैक गोल्ड भी बोलते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग अभी लिथियम को वाइट गोल्ड बोलते हैं, है ना, वैसे यहाँ पर इसको ब्लैक गोल्ड बोलते हैं। अभी क्या है, जो ये कोयला होता है ना, ये एक मेन सोर्स है एनर्जी का, ठीक है, एक फ्यूल की तरह काम करता है। बिजली का उत्पादन जो भी हो रहा है वो भी कोयले से हो रहा है। जो इंडस्ट्रीज़ हैं जैसे आयरन, जहाँ पर लोहा बनाया जा रहा है, स्टील बनाया जा रहा है, स्टीम इंजन जो होते हैं, वहाँ सभी जगह पर कोयले को जलाकर ही काम किया जा रहा है। तो जो बिजली कोयले से बनती है उसको हम लोग थर्मल पावर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अभी कोयले के प्रोड्यूसर के बारे में बात करें, यानी कि सबसे ज़्यादा उत्पादन कोयले का कौन कौन से देश में होता है, तो उत्पादन के मामले में चाइना टॉप पर है, चाइना है, यूएस है, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और इंडिया, ये पांच देश हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाता है। इंडिया में कोयले का डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से कहाँ कहाँ पर देखने को मिलता है? देखो भारत के अंदर में जो कोयले की खदानें हैं ना, वो गोंडवाना कोल फील्ड्स भी नज़र आती हैं, यानी कि जो 250 मिलियन साल पुराने वाली कोल फील्ड्स है वो यहाँ पर इंडिया में देखने को मिल जाती है, गोंडवाना वाला कोल देखने को मिल जाता है। तो जो गोंडवाना वाला कोयला है वो 98% इंडिया में पाया जाता है, आप ऐसा कह सकते हो। और गोंडवाना का कोल काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता है, बोला जाता है एक अच्छी क्वालिटी का, सुपीरियर क्वालिटी का कोयला होता है। और ये गोंडवाना वाला कोल कहाँ पे पाया जाता है? खासकर वेस्ट बंगाल के अंदर झारखंड में, उसके बाद सॉरी वेस्ट बंगाल और झारखंड में, ओडिशा और छत्तीसगढ़ में, महाराष्ट्र में, उसके बाद में जो नर्मदा वैली है वहाँ पर भी आपको ये गोंडवाना वाले कोल फील्ड्स देखने को मिल जाती हैं। तो एक तो ये गोंडवाना कोल फील्ड जो कि बहुत पुरानी कोल फील्ड्स हैं, 250 मिलियन साल पुरानी कोल फील्ड्स हैं। ये इन कोल फील्ड्स का कोयला काफ़ी अच्छा होता है। दूसरी जो कोल फील्ड्स होती हैं वो टर्शरी कोल फील्ड्स हैं इंडिया में जो पाई जाती हैं, जो 15 से 60 मिलियन साल पुरानी कोल फील्ड्स हैं। लेकिन यहाँ से जो कोयला निकाला जाता है खोद कर, उसका कार्बन कंटेंट थोड़ा सा कम होता है। और आपको पता है कोयला वही बेहतर है जिसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा है। उसमें अगर कार्बन ज़्यादा है तो ऑब्वियसली बात है पोल्यूशन भी ज़्यादा करेगा, लेकिन एनर्जी भी ज़्यादा ही प्रोड्यूस करेगा वो, ठीक है। लेकिन टर्शरी कोयले का कार्बन कंटेंट थोड़ा सा कम आपको देखने को मिल जाएगा, और जो हमारा गोंडवाना वाला होता है उसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा होता है। क्लियर हो गया। अब जो टर्शरी वाला कोयला ये कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, तो ये आसाम, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उसके बाद में दार्जिलिंग, उसके बाद वेस्ट बंगाल, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, केरला, यहाँ सभी जगह पर ये टर्शरी कोलफील्ड्स देखने को मिल जाती हैं। जो भी हमारे पास में कोयला मिलता है ना, उन कोयले को हम चार प्रकार के टाइप्स में बांट देते हैं। एक होता है एंथ्रेसाइट कोयला। एंथ्रेसाइट जो प्रकार का कोयला होता है, ऐसे कोयले में 80 से 90 परसेंट तक, या फिर कह सकते हो 80 से पंचानवे परसेंट, यानी 80 से लेकर 95 परसेंट तक कार्बन पाया जाता है। लेकिन ये कोयला बहुत कम पाया जाता है, केवल जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगा। फिर एक होता है बिटुमिनस। बिटुमिनस में 60 टू 80 परसेंट कार्बन कंटेंट होता है। अब बिटुमिनस वाला जो कोयला है वो झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में पाया जाता है। फिर आता है एक लिग्नाइट। लिग्नाइट के अंदर 40 से लेकर 55 परसेंट कार्बन कंटेंट होता है। उसमें मॉइस्चर भी थोड़ा ज़्यादा होता है, यानी कि थोड़ी नमी भी ज़्यादा होती है। तो ये वाला कोयला राजस्थान प्लस असम का लखीमपुर और तमिलनाडु में देखने को मिलता है। फिर लास्ट में आता है पीट। पीट में कार्बन कंटेंट 40 परसेंट से भी कम होता है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है, ये यहाँ पर माना जाता है। तो ये चार आपको क्लासिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे कोयले के।
एक बार 2019 में upsc ने सवाल पूछा था, कोयले को लेकर ही पूछ लिया गया था। क्या था? आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं कोल सेक्टर को लेकर और पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, जो कोल सेक्टर है हमारा पूरा कोयले का जो सेक्टर है ना, इसको नेशनलाइज किया गया था भारत सरकार के थ्रू इंदिरा गांधी जी के अंडर में। दूसरा स्टेटमेंट, जो कोल ब्लॉक्स होते हैं इनको लॉटरी के बेसिस पर अलोकेट किया जाता है, यानी कि जो भी यहाँ पे कोयले की खदानें होती हैं इनको लॉटरी के बेसिस पर दिया जाता है। थर्ड स्टेटमेंट कि अभी तक इंडिया जो है ना कोयले को इंपोर्ट कर रहा था अपने शॉर्टेजेस को पूरा करने के लिए, बट अब इंडिया सेल्फ सफिशिएंट बन चुका है। अब भारत सारा का सारा कोल प्रोडक्शन खुद करता है, अब यहाँ पे कोई इंपोर्ट वगैरह नहीं करता। ऐसा तो कुछ नहीं है। थर्ड वाला स्टेटमेंट तो सरासर गलत है। अभी भी हम लोग यहाँ पर बहुत सारा कोयला इंपोर्ट करते हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया से हो गया और कंट्रीज से हो गया, तो कोयला इंपोर्ट किया जाता है। तो थर्ड स्टेटमेंट तो हो जाता है गलत। सेकंड स्टेटमेंट देखो, जो हमारे पास में कोयले के सेक्टर्स हैं उनको क्या लॉटरी के बेसिस पर दिया जाता है? नहीं, ऐसा लॉटरी को दे देंगे हम लोग, ऑक्शनिंग की जाती है, नीलामी की जाती है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर जो सेकंड स्टेटमेंट है वो हमारा गलत है और थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल सही है। और अगर हम लोग एक बार ऑप्शन में नज़र मारें तो यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, option A one only, B two and three only, C three only, D one two and three. तो थ्री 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 किस में है? थ्री बी में भी है, सी में भी है और उसके बाद में डी में भी है। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि ये तीनों के तीनों जो स्टेटमेंट्स हैं वो गलत हैं, क्योंकि थर्ड वाला स्टेटमेंट तो गलत है ना, सरासर मैंने बोला था कि हम अभी भी इंपोर्ट करते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कह सकते हो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट गलत हैं, केवल और केवल पहला वाला स्टेटमेंट सही है। तो पहले वाला स्टेटमेंट बोला गया था कि जो कोल सेक्टर है इसको नेशनलाइज किया गया था इंदिरा गांधी जी की सरकार के अंडर में, ये सही बात है। समय था 1972 का, कोल सेक्टर को नेशनलाइज किया गया दो फेसेस के अंदर में, और ये सब इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट के अंदर में किया गया था, इस वजह से पहला स्टेटमेंट सही है। क्लियर हो गया, आगे आते हैं। नाउ दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है, देखो अभी ना आने वाले समय पर भी इसकी चर्चा होगी और कुछ दिन पहले भी मैंने आपको इसके बारे में पढ़ा दिया था। जो साइक्लोन मोचा है वो तैयार हो रहा है, साइक्लोन मोका कहो या मोचा कहो, नाम क्या है M O C H A, यहाँ पर यह नाम दिया गया है, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल सॉरी जो हमारा बे ऑफ बंगाल है वहाँ पर ये साइक्लोन बन रहा है, लो प्रेशर नज़र आ रहा है जिसकी वजह से बारिश आसपास के स्टेट्स में नज़र आएगी, प्लस ये जल्दी साइक्लोन हिट कर सकता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, जो चक्रवात है वो हिट कर सकता है रीजन को। साइक्लोन का जो नाम है मोका, ये किसने दिया है? येमेन ने दिया है, ध्यान में रखना है आपको, सिंपल सी चीज़ है। मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ, इस वाले मैप को देख सकते हो, ये वो रीजन है जहाँ पर ये साइक्लोन मोका बन रहा है और ये साइक्लोन कहीं ना कहीं यहाँ से चक्रवात बनकर इस पूरे रीजन को हिट करता हुआ नजर आएगा। इस पूरे रीजन में कहीं ना कहीं बारिश भी नजर आएगी इस चक्रवात की वजह से, ठीक है, क्लियर हो गया। अब जब हम लोग बात करते हैं साइक्लोन्स की, तो आपको पता है ना ट्रॉपिकल साइक्लोन कैसे बनता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन कौन से होते हैं? तो ट्रॉपिकल साइक्लोन का एक सिंपल डेफिनेशन है, वो चक्रवात जो कि ट्रॉपिकल, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में आते हैं, उसी को हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं, ठीक है। जो चक्रवात जो जो साइक्लोन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में आता है, नहीं इस वाले रीजन में, उसको ट्रॉपिकल साइक्लोन बोला जाता है। और जो चक्रवात भारत के पास में आते हैं इंडियन ओशन में, यानी कि अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में, उसको हम लोग साइक्लोन बोलते हैं।
और सेम चक्रवात अगर यहाँ पे साउथ अमेरिका की साइड में आएगा तो उसको हरिकेन का नाम दिया जाता है। और सेम इसी प्रकार का साइक्लोन अगर जापान और चाइना की साइड में आएगा तो उसको टाइफून का नाम दिया जाता है। और सेम अगर यहाँ पर चक्रवात अगर ऑस्ट्रेलिया की साइड आएगा तो उसको विली विलीज का नाम दिया जाता है। ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन बन जाता है। UPSC ने 1995 में पूछा था कि विली विली क्या है, ठीक है। तो विली विली बेसिकली ऑस्ट्रेलिया की साइड आने वाला साइक्लोन है, चक्रवात है। साइक्लोन बनता कैसे, सिंपल तरीका है। देखो समुद्र के अंदर गर्मी ज़्यादा पड़ रही है और tropical of tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये जो इसके बीच का हिस्सा है ना, वो उसमें जो सूर्य की किरणें हैं वो डायरेक्ट पड़ती हैं और डायरेक्ट पड़ने की वजह से कह सकते हो कि यहाँ पर गर्मी ज़्यादा होती है। और गर्मी ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर क्या कह सकते हो कि पानी अगर समुद्र का गर्म होगा ना, समुद्र का पानी गर्म होने की वजह से भाप उठेगा, भाप उठेगा, ऊपर क्लाउड फॉर्मेशन होगा, है ना, बादल बनेंगे और बादल बनेंगे, इस प्रकार से जो ये प्रोसेस है वो चलता रहेगा, बारिश होगी और कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो है इस प्रकार से जो नीचे लो प्रेशर है वो बनेगा, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है नीचे अगर यहाँ पे जो गर्म हवा है, नीचे हवा जो है वो गर्म हो जाती है, गर्म होकर जैसे ऊपर उठेगी, क्योंकि कोई भी चीज़ गर्म हो जाती है तो हल्की हो जाती है, गर्म होने के बाद वो ऊपर उठने लगती है, तो जैसे ही वो ऊपर उठेगी नीचे जगह खाली हो जाएगी, उस जगह को भरने के लिए आसपास की जो ठंडी हवा है वो यहाँ पर घुसना स्टार्ट कर देगी। तो इससे क्या होगा, एक जो इस प्रकार का सर्कुलेशन है वो बनेगा और वो जो सर्कुलेशन है वो ऐसे ही प्रोसेस अगर चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा तो ये सर्कुलेशन काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा और ऐसे यहाँ पर ये जो चक्रवात है वो बन जाएगा, एक तूफान, एक बवंडर क्रिएट हो जाएगा जो कि फिर तट वाले रीजन तक पहुँचेगा, जिसकी वजह से बारिश वगैरह काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। और चक्रवात मैं जैसे आपको बता चुका हूँ कि हवा की स्पीड जितनी ज़्यादा होगी उतना खतरनाक होगा। अगर हवा की स्पीड यहाँ पर दो सौ बावन किलोमीटर पर आवर या इससे भी ज़्यादा है तो वो चक्रवात कैटास्ट्रॉफिक होगा, बहुत बड़ा डिज़ास्टर लेकर आएगा। और अगर वहाँ पे हवा की स्पीड कम होती है चक्रवात में तो कहीं ना कहीं मिनिमम डैमेज करेगा। तो अगर विंड की स्पीड 119 से लेकर एक सौ तिरपन किलोमीटर पर आवर की स्पीड की होती है तो इससे बहुत कम डैमेज होता है, आपने ध्यान में रखना है। जितनी ज़्यादा हवा की स्पीड उतना ज़्यादा खतरनाक डैमेज वो क्रिएट करता है। ये पूरा चार्ट आपको देखने को मिल जाएगा कि जहाँ पर हवा की स्पीड थोड़ी ज़्यादा होती है उसको सुपर साइक्लोन स्टॉर्म, जहाँ पे कम होती है उसको सीवर, उसके बाद और कम होती है सीवर साइक्लोन, और कम होती है साइक्लोनिक स्टॉर्म, इस प्रकार से यहाँ पर उसको जो नाम है वो दिए जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद ध्यान रखना जो साइक्लोन्स के नाम है, देखो साइक्लोन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, UPSC ने 2013, 14, 22 हर जगह पर यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं साइक्लोन को लेकर। ये मैं ऑलरेडी आपके साथ में डिस्कस कर ही चुका हूँ साइक्लोन के बारे में। ये बनता कैसे है मैंने आपको बता दिया, हवा गर्म होगी, ऊपर उठेगी, कंडेंसेशन होगा, क्लाउड फॉर्मेशन होगा, उसकी वजह से यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो साइक्लोन है वो फॉर्म होता हुआ नजर आता है। एक बात और ध्यान रखना, जो साइक्लोन आता है इसका अलग से नामकरण किया जाता है। तेरह अलग अलग देश हैं जो कि यहाँ पर अलग अलग नाम रखते हैं साइक्लोन्स के। आपकी बार यहाँ पर ये जो नाम दिया गया है मोखा, इस साइक्लोन को वो दिया गया है यमन के थ्रू, यमन ने ये नाम दिया है। आपसे एग्जामिनेशन में डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर हो गया, चलो आगे आते हैं। उसके बाद Editorial Discussion पे आते हैं। हमारे पास में एक्सप्लेन सेक्शन पर यानी टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर एक छोटा सा आर्टिकल है। इस आर्टिकल में कुछ भी खास चीज़ नहीं है, मतलब जो भी चीज़ है मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूँ और काम खत्म करता हूँ। देखो बात यहाँ पर क्या किया जा रहा है कि जो हमारे प्रोडक्ट होता है ना, जो हम लोग खाने पीने का सामान मंगाते हैं, उसमें कभी कभी गलत एडवर्टीज़मेंट होता है।
गलत एडवर्टीज़मेंट दिखाते हैं कि भाई ये बहुत न्यूट्रिशियस है लेकिन उसमें चीनी वगैरह मिली पड़ी होती है। तो वो जो मिसलीड एडवर्टीज़मेंट है उसको लेकर कहीं ना कहीं हमें कुछ करना होगा। हुआ ये कि एडवर्टाइजमेंट मॉनिटरिंग कमेटी जो है ना, वो कमेटी ने लगभग 32 ऐसे केस निकाल कर फेंक दिए हैं जहां पर बहुत सारे एडवर्टीज़मेंट गलत क्लेम कर रहे थे। बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे थे जो गलत क्लेम कर रहे थे कि हमारे सामान में ये ये फ्रेश मिला हुआ है, ये सब कुछ है, जबकि उसमें कुछ होगा नहीं, उसमें चीनी भरपूर मिली होगी। ऐसे कई सारे केस हुए हैं, 32 केस हुए हैं, इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो जो मनीष कपूर हैं, जो कि कह सकते हो कि जो advertising standard council of India जो बॉडी है ना, इसके सेक्रेटरी जनरल हैं, इनके अकॉर्डिंग बात करें तो बोला जा रहा है ज़्यादातर जो कंप्लेंट आई हैं वो आई हैं मिसलीडिंग ऐड की, कि सामान अगर एक इंसान ने ख़रीदा है तो वो ऐड दिखा रहा है कि वो बहुत न्यूट्रिशियस है, बहुत सारे न्यूट्रिशन उसके पा, अंदर पाए जाते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, उसके अंदर बहुत सारी अलग अलग केमिकल्स वगैरह मिक्स करे गए हैं। ऐसे केसेस बहुत सारे हैं। तो जो हमारा FSSAI नाम की बॉडी है, यानी कि food safety and standards authority of India, ये चाहता है कि एडवर्टीज़मेंट और जो क्लेम्स हैं वो सच्चे हो, जो भी प्रोडक्ट एडवर्टीज़मेंट कर रहा हो बिल्कुल सच्चा हो, किसी के साथ कोई धोखाधड़ी ना की जाए, और कोई भी मिसलीडिंग करेगा तो उसके खिलाफ यहाँ पर एक्शन लिया जाएगा। ये यहाँ पर FSSAI ने मेंशन किया है। और ये बात खुद 2018 के FSSAI के एडवर्टीज़मेंट जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वहाँ पे लिखी गई है कि जितने भी एडवर्टीज़मेंट होने चाहिए वो सस्ते सच्चे होने चाहिए, सस्ते नहीं सच्चे होने चाहिए, जहाँ पर एग्जैक्टली जो प्रोडक्ट के अंदर मिला हुआ है वो सामने लिखा हुआ हो, ठीक है, किसी को मिसलीड ना करो। इंसान पढ़ा लिखा है, वो यहाँ पर समझता है चीज़ों को आज के समय में, ठीक है। तो वो यहाँ पर बोला जा रहा है कि इन्फॉर्मेशन को आप लोग घुमाने की कोशिश ना करें, और अगर ऐसा होता है तो एक्शन लिया जाएगा। ऐसे बत्तीस केसेस रिसेंटली निकल कर आए हैं। तो ये FSSAI ने मेंशन किया है। तो FSSAI क्या है, फटाफट इसको देखते हैं। FSSAI नाम से पता चल रहा है, food safety and standards authority of India. इसका मेन काम है जितना भी फूड इंडस्ट्री है उसको रेगुलेट करना। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, काफ़ी सारे डिसीजंस खुद से लेती है। Ministry of health and family welfare के अंडर में आती है। इस बॉडी को food safety and standard act के अंदर बनाया गया था, नहीं 2006 का ये एक्ट है, इसके तहत यहाँ पर इस बॉडी को बनाया गया। 2006 का जो ये एक्ट लेकर आए थे ना हम लोग, इस 2006 के एक्ट ने क्या किया, बहुत सारे अलग अलग एक्ट को ख़त्म कर दिया। 2006 का जो एक्ट था इसने क्या किया, इससे पहले भी कुछ एक्ट हुआ करते थे, जैसे प्रिवेंशन ऑफ फूड एडल्ट्रेशन, यानी कि खाने के अंदर मिलावट जो है उसको रोकने के लिए एक्ट हुआ करता था, अलग हुआ करता था। फ्रूट को लेकर अलग एक्ट हुआ करता था। ये सब खत्म कर दिए गए। ये सब खत्म करके फूड स्टैंडर्ड और सेफ्टी एक्ट को लेकर आया गया 2006 का, और इसी एक्ट के तहत यहाँ पर जो FSSAI के नाम की बॉडी है वो यहाँ पर बनाई गई, ठीक है। अब FSSAI को हेड कौन करता है, तो एक नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन होता है। नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन जिसको हमारी केंद्र सरकार अपॉइंट करती है, वो यहाँ पर इस FSSAI की पोजीशन को होल्ड करते हैं। बोला यह जा रहा है कि जो भी व्यक्ति यहाँ पर हेड करेगा FSSAI को, वो कहीं ना कहीं director general of health services के अंदर में नहीं आएगा।
वो व्यक्ति यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पर्सन है, सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी, लेकिन वो director general of health services के अंडर में नहीं आएगा, ये आपने ध्यान में रखना है। फिर लास्ट पॉइंट यहाँ पर मेंशन करता है कि जो एफ एस एस आई है ना, इसके अपने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। यहाँ पर ये समझाता है, इसका मेन काम क्या है कि जितना भी यहाँ पर फूड है, जितना भी खाने को लेकर यहाँ पर पूरा इंडस्ट्री है, फूड इंडस्ट्री है, उसको वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग, स्टोरेज, डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर जितने भी आ, काम है उसको रेगुलेट करने का ये वर्क करता है। कौन सामान एक्सपोर्ट होना है, इम्पोर्ट होना है, है ना, तो वो सारा काम कंट्रोल करने का ये इसका देखने को मिल जाता है एफ एस एस आई का। आपने देखा होगा कोई भी प्रोडक्ट आप परचेज़ करते हो उसके ऊपर पीछे एफ एस एस आई का टैग भी होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपने ध्यान में रखना है ताकि जो ह्यूमन कंजम्पशन है वो एक अच्छा कंजम्पशन हो, सेफ कंजम्पशन हो, एक अच्छा खाना लोगों को मिले, उस चीज़ को इंश्योर करने का काम एफ एस एस आई का है। UPSC ने साल 2018 में इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछ लिया था। क्वेश्चन यहाँ पर डायरेक्टली एफ एस आई को लेकर था। पहला स्टेटमेंट दिया गया कि food safety and standard act 2006 जो है ना, इसने पुराने एक्ट को रिप्लेस कर दिया prevention of food adulteration act को। ये सही बात है, डायरेक्टली मैंने आपको पढ़ाया तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो food safety standard authority of India है ये director general of health service के अंडर में आती है। ऐसा है क्या? ऐसा तो नहीं है, क्योंकि आपको मैंने डायरेक्टली बोला था ये बॉडी किसी भी director general of health service के अंडर में नहीं आती है, ये आपने ध्यान में रखना है। तो दोनों स्टेटमेंट में से केवल पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है, तो option number A is the correct one. तो ऐसे सवाल यहाँ पर बन जाते हैं, ध्यान रखना। फिर दोस्तों एक और एडिटोरियल है और उसके बाद एक और एडिटोरियल है। अब इन दोनों ही एडिटोरियल को मैं डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि हमारे काम के नहीं है। काम के क्यों नहीं है? क्योंकि ये आर्टिकल बकवास है, मतलब इसमें कुछ भी खास नहीं है यार, हम पढ़ चुके हैं। देखो मॉइस्ट को लेकर है, नक्सलवाद को लेकर है, कल ही मैंने आपको एक आर्टिकल पढ़ा है, कल ही एडिटोरियल पढ़ा है, बहुत सारा कंटेंट आपके पास में ऑलरेडी है इस टॉपिक को लेकर, ठीक है। मॉइज्म बढ़ रहा है, छत्तीसगढ़ में देखने को मिल रहा है, बिल्कुल नहीं पढ़ना है, मतलब कदा भी टाइम वेस्ट नहीं करना है इस आर्टिकल के ऊपर। कोई पढ़ा रहा है मना कर देना, नहीं पढ़ना मुझे आर्टिकल। अगर <laughs> खासकर मतलब जिसे नहीं पता वो पढ़ सकता है, जिन्हें पता है यहाँ पर प्लीज़ इसको मत पढ़ना, क्योंकि बहुत सारा मैं डेटा आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करवा चुका हूँ। अगर आपको मतलब पढ़ना है फिर तो कल वाला वीडियो देखना मेरा, कल वाला वीडियो में लास्ट में चले जाना, लास्ट वाला एडिटोरियल मैंने ये डिस्कस किया है, वो बिल्कुल सेम टू सेम आर्टिकल है, सेम टू सेम खबर को लेकर है। तो प्लीज़ आप टाइम वेस्ट मत करना, मैं पढ़ चुका हूँ तो मुझे पता है ना कि आपके लिए कोई काम की चीज़ नहीं है। एक आर्टिकल ये है, इस आर्टिकल को भी हम डिस्कस नहीं करेंगे। अगर इस आर्टिकल के बारे में पढ़ना है तो मैं आपको एक तारीख बता रहा हूँ, तो आप प्लीज़ उस वाले वीडियो को ओपन करना, ठीक है, कहीं जाना नहीं है। देखो इस वजह से मैं इस आर्टिकल को बिल्कुल लास्ट में खोल रहा हूँ। अच्छा एक चीज़ रुको, पहले हम लोग मेंस का क्वेश्चन ले लेते हैं। आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है पहले इसको देखते हैं, फिर उसके बाद इस वाले आर्टिकल के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। कल मैंने आपको एक एडिटोरियल पढ़ाया था डी डॉलराइजेशन को लेकर, है ना, यानी कि जो डॉलर है उसका यूज़ थोड़ा सा कम हो रहा है दुनिया भर में, डी डॉलराइजेशन को लेकर आर्टिकल पढ़ाया था, उसी को लेकर आज का मेंस का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, what is the de dollarisation of global trade. दुनिया भर का जो व्यापार हो रहा है उसमें डी डॉलराइजेशन क्या है। दूसरी चीज़, how is India implementing the de dollarisation of trade. Bharat यहाँ पर इस डी डॉलराइजेशन को कैसे लागू कर रहा है, कैसे हम डॉलर का यूज़ कम कर रहे हैं।
हिंदी में भी पढ़ देता हूँ एक बार। तो वैश्विक व्यापार का डी डॉलरीकरण क्या है, भारत व्यापार के डी डॉलरीकरण को कैसे लागू कर रहा है, ये आपने समझाना है। तो ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना। आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group, full form लिखना है, आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पर 56,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को वहाँ पर सबमिट कर सकते हो। जब आंसर्स को सबमिट करोगे तो एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोग को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो या यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, चलो अब ये वाला जो आर्टिकल ये कहाँ से पढ़ना है, तो इसके लिए आपने क्या करना है, देखो सिंपल तरीका है, 18 अप्रैल का वीडियो ओपन करना है, यूट्यूब पर जाना और सर्च बॉक्स में लिखना 18 April the Hindu analysis by Deepak Yadav, simple इतना लिखना है। जहाँ पे मैंने आपको मतलब थंबनेल जो मिलेगा ना आपको, वो जानलेवा बीमारी के बारे में लगा हुआ है, हेमोफीलिया के बारे में, जिसकी दवाई बनी है अट्ठाईस करोड़ रुपए की, उसके बारे में थंबनेल लगा हुआ है। ठीक है, तो 18 अप्रैल का जैसी वीडियो ओपन करोगे उस वीडियो में भी कहाँ पे जाना है मैं आपको टाइम स्टाम्प बताता हूँ। डायरेक्टली 21 मिनट 15 सेकंड को ओपन कर लेना, 18 अप्रैल को ओपन करना, 21 मिनट 15 सेकंड पर चले जाना, 21 मिनट 15 सेकंड पर जाओगे आपको ये वाला वीडियो मिल जाएगा, ये वाला आर्टिकल मिल जाएगा। थोड़ा लंबा है, 10-15 मिनट लगेंगे आपको वहाँ पर, लेकिन आराम से वो चीज़ आप क्लियर कर सकते हो। पूरा आर्टिकल वहाँ पर आपको समझाया गया है। तो टाइम वेस्ट बार बार हर जगह पर करने की आवश्यकता नहीं है, इस वजह से यहाँ पर मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। ठीक है, बाकी जो भी सेशन में इंपॉर्टेंट रेलिवेंट चीज़ें थी वो मैंने सब कुछ आपको कवर करवा दी है। नाउ फटाफट हम लोग करते हैं प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को सॉल्व और करते हैं वीडियो को समाप्त। क्वेश्चन बात करता है कि प्रेसिडेंट रूल के समय पर क्या चीज़, कौन से कॉन्सेस, कौन से कॉन्सिक्वेंसेस नहीं देखने को मिलेंगे, क्या चीज़ नहीं होगी। ठीक है, प्रेसिडेंट रूल के समय पर क्या चीज़ नहीं होगी, तो ये यहाँ पे आपको बताना है। क्या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी? नहीं डिसॉल्व होगी, तो ये चीज़ तो नहीं होगी, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही है। उसके बाद में क्या जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है स्टेट के अंदर में वो रिमूव हो जाएगा, सरकार गिर जाएगी? हाँ बिल्कुल हो जाएगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर स्टेट के खत्म हो जाएंगे, रिमूव हो जाएगा क्योंकि प्रेसिडेंट का रूल लग जाएगा, तो ये तो होगा। ठीक है, थर्ड वाला देखो, dissolution of local body, local body dissolve हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो वन एंड थ्री यहाँ पर आपको सही उत्तर देखने को मिलेगा, यानी कि option number B one and three is the correct answer. तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर देखने को मिल जाएगा, यानी कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और लोकल बॉडीज डिसॉल्व नहीं होंगी प्रेसिडेंट रूल के समय में। बाकी पूरी सरकार गिर जाएगी, स्टेट के अंदर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स रिमूव हो जाते हैं, आपको पता होगा, तो इस वजह से सही उत्तर बी हो जाएगा। नाउ इसके साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।